हेलो दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है study 91 के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पे और मैं शुभम सिंह आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। ठीक है भाई, तो LCM and HCF चल रहा है, उसकी आज ये नेक्स्ट क्लास है, पार्ट नंबर फोर यहाँ पे लिखा हुआ है। तो आज हम पार्ट फोर के बारे में डिस्कस करेंगे, क्या है ल स म स के पार्ट फोर। यहाँ पे हम सीखेंगे ढेर सारे सवालों को करने का शानदार तरीका, जहाँ से आप ल स म स के सवाल कैसे बनते हैं, किस तरह के सवाल बनते हैं, क्या बनते हैं, वो सारी बातें आज हम करेंगे कि जब सवाल में दिया ना गया हो कि ल स निकालना हो या म स निकालना हो, तो हम कैसे जानें कि हमें ल स निकालना है या म स निकालना है। कुछ एप्लीकेशन टाइप के सवाल जो अपने रेगुलर लाइफ में आप यूज़ भी करते हैं, वहाँ के भी बात आज हम करने वाले हैं। ठीक है भाई, तो एक बार जल्दी से वीडियो को फटाफट सब लोग शेयर कर दीजिए, है ना। एक बार सभी लोग फटाफट वीडियो को शेयर और लाइक कर दीजिए, उसके बाद मैं क्लास कंटिन्यू करूँ। ठीक है भाई, ताकि आपको बीच में ना करना पड़े। तो आप हमारे study 91 का एप्लीकेशन जरूर डाउनलोड करें, जहां पे आपको मैथ्स की पूरी क्लासेस मिल जाएंगी, साथ ही साथ मैथ्स के पूरे क्वेश्चंस मिल जाएंगे। और अगर आपको कोई भी समस्या आती है तो आप हमें टेलीग्राम पे अपने सवाल पूछ सकते हैं या हमें भेज सकते हैं। आपको सिर्फ टेलीग्राम पे सर्च करना है at the rate Shubham Singh maths, ठीक है ना, शुभम सिंह मैथ्स। अपने टेलीग्राम पे सर्च करिए शुभम सिंह मैथ्स और हमसे अपने सवाल पूछिए और अपने सवाल भेजिए। साथ ही साथ मैथ्स के किसी भी डाउट के लिए या मैथ्स में जो भी इन्फॉर्मेशन चाहिए, कब कौन सी क्लास चलेगी, उसके बारे में पूरी जानकारी इस टेलीग्राम चैनल पर दिया जाता है। ये मेरा पर्सनल चैनल है। ठीक है भाई, चलो <clears throat> जैसे कि पहला सवाल आपके स्क्रीन पे आ गया है, बहुत ही प्यारा सा क्वेश्चन है ये। आज हम इसी टाइप के सवाल करेंगे और भी कई तरह के सवाल मिलेंगे जहां पे बहुत मजा आएगा आप सभी को। तीन अलग अलग चौराहों के ट्रैफिक लाइटें क्रमशः 24 सेकंड, 36 सेकंड और चौवन सेकंड के अंतराल पर बदलती हैं। वे सभी एक साथ दस बज के पंद्रह मिनट पर बदलती हों तो अगली बार वे कब बदलेंगी? ऐसा कह रहा है कि तीन लाइटें हैं, 24 सेकंड, 36 सेकंड और चौवन सेकंड के अंतराल पर बदलती रहती हैं, ठीक है ना। वो एक साथ, मतलब वो एक साथ अपना रंग दिखाई होंगी कब? दस बज के पंद्रह मिनट पे। तो कह रहा है कि अगली बार कब रंग दिखाएंगी, मतलब हमें क्या चाहिए, वो छोटी से छोटी संख्या चाहिए। हमें क्या चाहिए, वो छोटी से छोटी संख्या जो उनके समयों से कट जाए, यानी कि छत, जैसे क्या है, देखो तीन लाइटें हैं, कुछ इस प्रकार से समझो, ठीक है ना। ये तीन लाइटें हैं, ये तीन लाइटें अलग अलग सेकंड पे जलती हैं। ये 24 पे जलती है, 36 पे जलती है और ये चौवन पे जलती है, अलग अलग समय अंतराल पे जलती हैं। तो हमें कौन सा, अब ये क्या हुआ कि दस बज के पंद्रह मिनट पे, जैसे मान लो दस बज के पंद्रह मिनट पे दोनों तीनों लाइटों को एक साथ जलाया गया। अब वो अगली बार कब एक साथ जलेंगी, ये आपसे पूछा है कि अगली बार वे कब एक साथ जलेंगी। तो आप देखेंगे छत्तीस चौवन, छत्तीस चौबीस, छत्तीस चौवन ये लिखा हुआ है। तो अगर आप देखें ध्यान से, जरा ध्यान से देखें तो एक जैसे दस बज के पंद्रह मिनट पे जली है, तीनों एक साथ जली है दस बज के पंद्रह मिनट पे। अगली बार दस बज के पंद्रह मिनट चौबीस सेकंड होगा तो वो चलेगी, फिर छत्तीस सेकंड होगा तो ये चलेगी, चौवन सेकंड होगा तो ये चलेगी। आपसे पूछा है कि कब तीनों लाइटें एक साथ जलेंगी, मतलब हमें वो छोटा से छोटा नंबर चाहिए जो इससे भी, इससे भी, इससे भी कट जाए, यानी हमें इन तीनों का क्या चाहिए, LCM चाहिए। क्या चाहिए, LCM. सवाल में कहीं भी नहीं लिखा है, लेकिन फिर भी हमें पता चल रहा है कि इन तीनों का हमें क्या चाहिए भैया, ल स प चाहिए। अब इन तीनों का लसा निकालना बहुत आसान है आपके लिए, बताइए छत्तीस चौबीस और इसका लसा कितना आएगा? है छत्तीस चौबीस, इसका बहत्तर आ गया है, एक तीन कम है, बहत्तर तरीका देखो <clears throat> बहत्तर है और एक तीन कम है तो सात दो सौ सोलह कितना आएगा? दो सौ सोलह, मतलब वो तीनों लाइटें 216 सेकंड के अंतर बाद एक साथ जलेंगी। कब जलेंगी? 216 सेकंड के बाद, 216 सेकंड। आपसे तो समय पूछा है ना, समय पूछा है तो आपको मिनट में बदलना पड़ेगा। इसको मिनट में बदलिए, 216 बटे में 60 बटे में 60 कितना हो जाएगा? छह त्रिक अट्ठारह, तीन मिनट, तीन मिनट कितना सेकंड बना बताओ, कितना बचा? दो एक सौ अस्सी था ना, साठ त्रिक एक सौ अस्सी, छत्तीस सेकंड और बचा हुआ है तो छत्तीस सेकंड, मतलब तीन मिनट छत्तीस सेकंड के बाद तीनों लाइटें फिर से एक बार जलेंगी। तीन मिनट छत्तीस सेकंड, तो दस बज के पंद्रह मिनट के बाद तीन मिनट छत्तीस सेकंड कितना होगा? दस बज के अट्ठारह मिनट छत्तीस सेकंड पर तीनों लाइटें एक साथ पुनः जल जाएंगी। तो इस तरह का सवाल बनता है। बताओ अगर इस तरह का सवाल आएगा तो कर लोगे कि नहीं कर लोगे? अभी इसमें बहुत टाइप के हैं, कई सारे सवाल इसमें कैसे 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 घुमाता है, वो सारे टाइप के सवाल अभी हम देखेंगे। पहले बताइए कि अगर इस पैटर्न का सवाल बनेगा तो आप कर लेंगे कि नहीं कर लेंगे? और ऐसा कोई एग्जाम नहीं जहां पे इस पैटर्न का सवाल बनता हो कि हाँ भाई इस एग्जाम में इस पैटर्न का सवाल नहीं बनता, उस एग्जाम में इस पैटर्न का सवाल नहीं बनता। हर एग्जाम में इस पैटर्न के सवाल बन सकते हैं। ठीक है, समझ आ रहा है? <laughs> बताओ जल्दी से। चलो फिर से देखो, यहाँ पे ये तीनों लाइटें दी गई हैं, इस तरह से इनके अलग अलग समय आपको निकालना होगा। जब भी कभी लाइट वाला सवाल आए ल सप निकाल लो, और ल सप से मिनट में बोला मिनट में बदल दो, उसमें बदल दो, बस सिंपल सा तरीका है। अगला देखो, सीजीएल मेंस के एग्जाम में आया था 2016 वाले पेपर में। ठीक है, क्या है सवाल? तीन घंटियां छत्तीस सेकंड, चालीस सेकंड, अड़तालीस सेकंड के अंतराल पर बजती हैं, वे किसी विशेष समय पर एक साथ बजना शुरू की हो तो कितने समय अंतराल पर बजेंगी? सिंपल, कुछ नहीं करना है, यहां से तो आपको सिर्फ समय ही पूछा है। छत्तीस सेकंड, चालीस सेकंड और अड़तालीस सेकंड। आप इनका LCM बता दो और कुछ नहीं करना आपको। आप इनका क्या बता दो, LCM बता दो और कुछ नहीं करना। देखो इसमें नौ है, इसमें पांच है और इसमें तीन है, तीन तो इसमें आ जाएगा, सोलह पचे अस्सी और आठ नवा बहत्तर, ठीक है ना भैया, सात सौ बीस आएगा। कितना आएगा? सात सौ बीस सेकंड। सात सौ बीस सेकंड के अंतराल पर बजेंगी। इसको ये सेकंड में आया है। आपने क्या किया है, इनका LCM निकाला है, किसका? छत्तीस, चालीस और अड़तालीस का लसप सात सौ बीस आएगा, तो वही आपने निकाला है। ठीक है, नहीं सात सौ बीस कैसे आएगा यार, तीन सौ साठ भी तो आ सकता है। तीन सौ साठ अड़तालीस से चार अड़े बत्तीस, आठ पच्चीस चालीस। हाँ देखो ध्यान से, इसको ल से निकालना है ओवरऑल। देखो छत्तीस, चालीस और अड़तालीस, ठीक है भैया, अड़तालीस। इसको क्या लिखेंगे, दो का स्क्वायर गुणे तीन का स्क्वायर। इसको क्या लिखेंगे, दो का क्यूब गुणे तीन। इसको क्या लिखेंगे, दो की पावर चार गुणे में तीन। तो ये हो जाएगा दो की पावर चार गुणे में ये तीन का स्क्वायर, इसमें पाँच है ना, ये पाँच है, सॉरी पाँच है तो गुणे में पाँच है ना, ये सोलह गुणे में नौ पच्चे पैंतालीस, सोलह पच्चे अस्सी, सोलह चौको चौंसठ, चौंसठ सही तो निकाला था, सात सौ बीस ही तो है।
ठीक है, 720 है, हाँ हाँ सही है, 720 आएगा, 720 सही है। 720 सेकंड के, ये सेकंड में आया है, किसमें आया, सेकंड में आया, इसको मिनट बदल दो, 720 बटे में 60 कर दो, कितना आ जाएगा, 6 मिनट ना, 12 मिनट, 12 मिनट के समय अंतराल पर तीनों लाइटें एक साथ जलेंगी। ठीक है भाई, आपको निकालना है इनका LCM. क्या करना है, इन्हीं का क्या चाहिए आपको, LCM चाहिए और कुछ भी नहीं। आपसे यही पूछा था कितने मिनट के समय अंतराल पर बजेंगी। देखो एसएससी सीजीएल मेंस के भी एग्जाम में क्वेश्चन आ चुका है। इसका मतलब ये ऐसा नहीं कि आपके किसी फिक्स पैटर्न के एग्जाम में आता है, ल समोसा का सवाल है, जहां भी ल समोसा का सवाल डालने का मन करता है उनका वहां डाल देते हैं इस तरह के सवाल। ठीक है भाई, तो ये एक अच्छे टाइप के सवाल हैं, इस तरह का कभी भी सवाल आए तो याद रखना। अभी इसमें कई तरह के सवाल बनते हैं, जैसे देखो टेन प्लस टू में आया था दो हज़ार दस, दो हज़ार तेरह में, चार घंटे या तीस मिनट, एक घंटा और डेढ़ घंटा तथा एक घंटा पैंतालीस मिनट के अंतराल पर बजती हैं। आप सबको मिनट बदल दो तो देखो एक तीस मिनट हो गया, ठीक है, ये एक घंटा दिया यानी कि साठ मिनट हो गया, ये डेढ़ घंटा दिया यानी कि नब्बे मिनट हो गया, और ये एक घंटा पैंतालीस मिनट का मतलब एक सौ पाँच मिनट हो गया। इतने मिनट के सबके एक घंटा पैंतालीस मिनट मतलब इतना हो गया, ठीक है, इतने मिनट के अंतराल। सभी घंटियां बारह बजे दोपहर में बजी हो तो पुनः कब बजेंगी, मतलब आपको पुनः चाहिए। तो सबसे पहले आप ये बताओ कि कितने समय बाद जलेंगी, तो इनका LCM ले लो आप, इनका आपको क्या चाहिए, LCM चाहिए। ठीक है भाई, आप इनका क्या निकाल लो, लसप निकाल लो। जैसे यहां पे तीस लिखा है, साठ लिखा है, नब्बे लिखा है और एक सौ पांच लिखा है। एकदम आसान तरीका है लसा निकालने का। ये क्या है, छह पच्चे तीस है तो दो गुणे तीन गुणे पांच है। ये क्या है, बारह पच्चे साठ है तो दो का स्क्वायर गुणे तीन गुणे पांच है। आ, ये क्या है, अठारह पच्चे नब्बे है तो दो गुणे तीन का स्क्वायर गुणे पांच, ठीक है ना, अठारह पच्चे नब्बे, ठीक है भैया। और ये क्या है, इक्कीस पच्चे एक सौ पाँच है तो तीन गुणे सात गुणे पाँच है, ठीक है ना। ये है, आपको चाहिए इनका LCM, चाहे कॉमन हो या ना हो, मैक्स पावर। लसा निकालने के और भी कई सारे तरीके हैं जहां से आप लसा निकाल सकते हैं, मैंने सब तरीके आपको बताए हैं। मैं ये तरीका लगा रहा हूं, आप कोई दूसरा तरीका भी निकाल के लसा लगा सकते हैं। तो ये दो का स्क्वायर बनेगा इंटू में तीन का स्क्वायर गुणेगा इंटू में पांच बनेगा इंटू में सात बचेगा, नौ पचे छत्तीस, छत्तीस पचे एक सौ अस्सी और अठारह सत्ते एक सौ छब्बीस, बारह सौ साठ आया है। बारह सौ साठ किस में आया है, मिनट में आया है। इसको घंटे में बदल दो तो बारह सौ साठ बटे में साठ, जीरो जीरो कट गया। इसने इसको कितनी बार में काटा बताओ, छः, छः दूनी के बारह, छः कम छः, इक्कीस घंटा बाद, इक्कीस घंटा बाद फिर से जलेंगे एक साथ, इक्कीस घंटा के बाद, कितने घंटे के बाद, इक्कीस घंटे के बाद। अब दोपहर में बारह बजे जली थी, ठीक है ना, 12 बजे दोपहर में जली थी, तो अब कब जलेंगी आपसे ये पूछा है, मतलब बजेंगी ऐसा है, तो कब बजेंगी। देखो ध्यान से, आपने क्या किया, ये जो दिया था चार घंटियां, एक तो 30 मिनट दिया था, दूसरा एक घंटा दिया था, तीसरा डेढ़ घंटा दिया था और चौथा एक घंटा 45 मिनट दिया था, ठीक है ना। आपने क्या किया, सबको मिनट बदल दिया, 30 मिनट, ये मिनट में था, ये घंटे घंटे में थे, मिनट में थे, तो सबको मिनट बदल दिया। तो ये 30 मिनट, ये एक घंटा का मतलब 60 मिनट, ये डेढ़ घंटा का मतलब 60 और 30 मिला के 90 मिनट, और ये 105 मिनट, सबको बदल दिया। आपने क्या किया, इनका लसा निकाला इन चारों का, क्योंकि जब आपको वो नंबर चाहिए जो इन सभी नंबर से कट जाए, वह छोटा से छोटा नंबर जो इन सभी से क्या करे, कट जाए, आपको वो नंबर चाहिए। तो आपको क्या करना पड़ेगा, इनका LCM लेना पड़ेगा। आपने LCM निकाला, मैंने ये तरीका लगाया, गुणनखंड विधि, अभाज्य गुणनखंड विधि इसको कहते हैं। आप किसी और तरीके से भी लगा सकते हैं, जो आप पैटर्निक तरीका जानते हो, कौन सा, तीस साठ, ये वाला, ये वाला, ये वाला, ये वाला करके आप उससे भी लगा सकते हो, मुझे कोई समस्या नहीं है, ठीक है ना। तो उससे भी लगा सकते हो आप, ठीक है। उस तरीके से भी आपको सब ओवरऑल कहने का मतलब है मेरे कि आपको, मुझे क्या, किस से, किस चीज से मतलब है, मुझे सिर्फ इस लसा से मतलब है। आप लसा निकालो चाहे किसी भी तरीके से निकालो। तो मैंने लसा मान लो इस तरीके से निकाला, मेरा लसा आया 1260। चूंकि सब कुछ मिनट में था, सबको मैंने मिनट में चेंज किया था तो ये मिनट में आएगा। 12 बजे बजा था तो मैंने इसको घंटे में चेंज कर दिया, तो एक सौ बारह सौ साठ जो लसा आया था उसको घंटे में बदलने के लिए 60 से भाग किया तो ये आ गया 21 घंटा। मतलब वो जो घंटियां हैं वो अब 21 घंटे के बाद बजेंगी एक साथ। तो 12 बजे बजे थी, 12 बजे, अगर 12 बजे से आप काउंट करोगे तो 21 घंटा कितना हो जाएगा आप बताओ। 12 से 12 सीधे सीधे हो जाएगा, आ, अगले बजे 12 बजे दोपहर, मतलब उससे 3 घंटा कम कर दो तो 12 दोपहर नौ ए एम, नौ ए एम पे बजेंगी, नौ ए एम, नौ ए एम पे बजेंगी घंटियां। कब बजेंगी भैया? नौ ए एम पे बजेंगी। एक बार और देख लो, 2 का स्क्वायर सही है, 3 का स्क्वायर सही है, 5 सही है, 7 सही है, ठीक है ना। चार नौ छत्तीस, छत्तीस गुणे में पाँच, छत्तीस पचे एक सौ अस्सी और अठारह सत्ते एक सौ बारह, एक सौ छब्बीस, सही है, ठीक है ना भैया। तो 21 घंटे के बाद यानी कि 9 बजे दोपहर को बजेंगे। चलो अगला देखो, नौवीं कक्षा के छात्र 6, 8, 12 या 16 की पंक्तियों में बनाए जाते हैं। देखो एक नौवीं कक्षा है जिनके छात्र या तो 6 की पंक्ति बनाते हैं, या तो 8 की पंक्ति बनाते हैं, या तो 12 की बनाते हैं, या तो 16 की बनाते हैं, ठीक है। कोई भी छात्र छूटता नहीं है, तदनुसार उस कक्षा में छात्रों की कुल संख्या कितनी है। देखो जैसे मान लो कि एक क्लास है, उसमें कुछ बच्चे हैं, पता नहीं कितने बच्चे हैं वो नहीं पता, लेकिन उसमें एक कंडीशन दे दी गई है। क्या कंडीशन दे दी गई है कि वो चाहें तो 6 की पंक्ति बना ले, मतलब छह छह बच्चे एक एक पंक्ति में खड़े हो जाएं, चाहे तो वो 8 की पंक्ति बना ले, आठ आठ बच्चे एक पंक्ति में खड़े हो जाएं, चाहे तो वो 12 की पंक्ति बना ले, बारह बारह बच्चे एक एक पंक्ति में खड़े हो जाएं, चाहे तो वो 16 की पंक्ति बना ले, 16 की पंक्ति बना ले। कोई भी बच्चा ऐसा नहीं है कि भैया छह पंक्ति छह पंक्ति छह पंक्ति इस तरह छह छह बच्चों की पंक्ति बची और कोई पंक्ति में नहीं आ पाया बाहर रह गया, ऐसा कोई नहीं है। सब चाहे वो किसी की भी पंक्ति बनाए वो पंक्ति एकदम सुटेबल बन जाएगी, समस्या नहीं होगी पंक्ति बनाने में, ठीक है ना। तो इसका मतलब आपको कौन सा नंबर चाहिए, आपको छोटा से छोटा नंबर चाहिए जो 6 से भी कट जाए, 8 से भी कट जाए, 12 से भी कट जाए और 16 से भी कट जाए। ये लॉजिक निकल के आता है कि इन सबसे कट जाए, वो छोटा से छोटा नंबर जो इन चारों से कट जाए। मतलब आपको क्या चाहिए, लस।
छह, आठ, बारह या सोलह का LCM चाहिए आपको। अब इसका जो LCM आएगा छह अठे अड़तालीस, बारह तीन अड़तालीस, सोलह तीन अड़तालीस, अड़तालीस आएगा इसका लसा। मतलब क्लास में अड़तालीस बच्चे होंगे। अगर क्लास में अड़तालीस बच्चे हुए तो आप छह की भी पंक्ति लगाओगे तो भी एक भी बच्चा पंक्ति से बाहर नहीं जाएगा, सब पंक्ति में आ जाएंगे। आठ की पंक्ति लगाओगे, मतलब आठ आठ बच्चों की पंक्ति अगर बनाओगे तो भी कोई बच्चा क्लास के बाहर नहीं जाएगा। बारह की पंक्ति बनाओगे तो भी कोई बच्चा क्लास के बाहर नहीं जाएगा। सोलह की पंक्ति बनाओगे तो भी बच्चा कोई क्लास के बाहर नहीं जाएगा। तो उस क्लास, उस क्लास में अड़तालीस लड़के होंगे तभी ऐसा संभव है। और वो कैसे आया? लस से। इसका मतलब इसका आंसर अड़तालीस होना चाहिए। बट देखो ऑप्शन में अड़तालीस नहीं दिया है, ऑप्शन में यहां पे अड़तालीस दिया ही नहीं है। तो या तो बच्चे अड़तालीस होंगे या फिर अब जो भी बच्चे होंगे वो अड़तालीस के ही गुना में होंगे। अड़तालीस गुणे एक या तो अड़तालीस होंगे, अगर अड़तालीस नहीं हुए तो अड़तालीस के ही गुना में होंगे, अड़तालीस दूनी के छियानवे होंगे। इस तरह का सवाल मैं आपको पहले ही बता चुका हूं, मतलब छियानवे बच्चे होंगे उस क्लास में, क्योंकि जो लसा आया है अब उसी के गुना में बच्चे रहेंगे तभी काम बनेगा। बात समझ में ना? कोई और ले लोगे तो नहीं बन पाएगा। जैसे मान लो आप कह रहे हो उनचास, जैसे मान लो आपने कहा सर ठीक है मैं साठ बच्चों की पंक्ति बना देता हूं, तो साठ बच्चों की बनाओगे तो छह बच्चों की पंक्ति अगर बनाओगे तो दस पंक्ति बनेगी, ठीक है। बारह बच्चों की पंक्ति बनाओगे तो पांच पंक्ति बनेगी। लेकिन अगर आप आठ बच्चों की पंक्ति बनाओगे तो आठ सते छप्पन, छप्पन लड़के तो पंक्ति में आ जाएंगे, लेकिन चार लड़के पंक्ति के बाहर हो जाएंगे। तो आपसे क्या बोला है, कोई भी छात्र छूटना नहीं चाहिए। तो कोई ऐसा नंबर चाहिए जो इन सबसे कट जाए, इन सबसे कट जाए, कट जाए, इसका मतलब लस चाहिए। आप समझ में आ रहा ना? चलो समझ में आ रहा था, एक बार वीडियो को फटाफट शेयर कर दो भाई। और छियानवे क्यों होगा? क्योंकि अड़तालीस तो राइट आंसर है ही, अड़तालीस तो करेक्ट है, लेकिन अड़तालीस ऑप्शन में नहीं दिया था। तो इसका मतलब अब जो भी बच्चे होंगे वो अड़तालीस के ही गुना में होंगे, ठीक है ना। या तो अगर छियानवे भी नहीं होता तो अड़तालीस तरीका एक सौ चौवालीस होता, अगर ये भी नहीं होता तो अड़तालीस चौको एक सौ बानवे होता, ये भी नहीं होता तो आगे होता अड़तालीस पचे दो सौ चालीस होता, ऐसा कुछ होता। बात समझे? लेकिन जो भी बच्चे होंगे वो अड़तालीस के ही गुना में होंगे, ठीक है भाई। चलो शेयर करते रहो वीडियो को भाई जल्दी जल्दी। तीन लड़के एक ही स्थान से चलें, देखो इसी टाइप के कई सारे सवाल बनते हैं, वो सारे तरह के सवाल मैं आपको आज आपको दिखाऊंगा। यहां पे तीन लड़के एक ही स्थान से चले हैं, यदि उनके कदम क्रमशः छत्तीस सेंटीमीटर, अड़तालीस सेंटीमीटर और चौवन सेंटीमीटर थे, प्रस्थान बिंदु से कितनी दूरी पर वो फिर से एक साथ कदम रखेंगे। देखो एक स्थान पे सबने एक साथ कदम, जैसे मान लो ये तीनों के कदम है, ये तीन लोग हैं, मान लो तीनों के कदम है, यहां पे एक साथ है। अब उन्होंने क्या किया कि तीन बच्चे हैं लेकिन तीनों छोटे बड़े ज्यादा होंगे, तो किसी का कदम छत्तीस चल रहा है, किसी का कदम अड़तालीस चल रहा है और किसी का कदम चौवन चल रहा है, ऐसे छोटा बड़ा कदम चल रहा है। तो आपसे पूछा है वो कौन सा स्थान होगा जहां पे उन तीनों के कदम फिर से एक साथ पड़ जाएंगे। मतलब अभी क्या है कि जैसे पहला कदम जब ये बढ़ाएगा तो छत्तीस सेंटीमीटर पे जाएगा, जबकि दूसरा बढ़ाएगा तो अड़तालीस चला जाएगा, तीसरा बढ़ाएगा तो चौवन चला जाएगा। आपको वो नंबर चाहिए जो जो आपको कौन चाहिए, आपको वो दूरी चाहिए जब तीनों का कदम एक साथ चले, मतलब तीनों का कदम एक साथ पड़े। मतलब आपको एक ऐसा नंबर चाहिए जो छत्तीस से भी कट जाए, अड़तालीस से भी कट जाए और चौवन से भी कट जाए, तीनों से कट जाए, कोई ऐसा नंबर आपको चाहिए।
है ना भैया, 36 से भी कट जाए, 48 से भी कट जाए और 54 से भी कट जाए, कोई ऐसा नंबर चाहिए, मतलब आपको ओवरऑल क्या चाहिए, LCM चाहिए। किसका, 36, 48 या फिर 54 का। आ, ये देखो 27 गुणे सोलह आएगा, 27 गुणे सोलह कर दो, सोलह सत्ते एक सौ बारह को दो, आ, सोलह दूनी के बत्तीस, बत्तीस और ग्यारह तिरालीस, चार सौ बत्तीस आएगा इसका LCM, ठीक है ना। 432 इसका LCM आया, मतलब 432 सेंटीमीटर के बाद तीनों के कदम एक साथ पड़ेंगे। आपसे क्या बोला है, कितनी दूरी पर वे फिर से एक साथ कदम रखेंगे, तो 432 सेंटीमीटर पे। ऑप्शन आपको किसमें दिया है, मीटर में दिया है, तो इसको मीटर में चेंज कर लो, तो 4 मीटर 100 से भाग करेंगे, 4 मीटर प्लस में 32 सेकंड, 32 सेंटीमीटर, 4 मीटर 32 सेकंड के बाद उनके कदम एक साथ पड़ेंगे। बात समझ में भाई, लस ही निकालना है, लेकिन सवाल में कहीं पर भी लस नहीं लिखा होता है, तो उसको समझना पड़ेगा इस तरह के सवालों को कि लस नहीं लिखा है तो कैसे निकालना है। अगला देखो, 6 घंटियां, इस बार 6 घंटी दे दिया है और वे क्रमशः 4, 8, 10, 12, 18 और 20 सेकंड के अंतराल पर बजती हैं। वे एक साथ बजना शुरू की हो तो 30 मिनट में घंटियां कितनी बार बजेंगी। इस बार पूछा है कितनी बार बजेंगी, बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है। जब एक निश्चित समय में बार पूछ दे कि कितनी बार जलेंगी, तो इस तरह का भी सवाल बहुत ही प्यारा क्वेश्चन माना जाता है। चलो देखते हैं, यहां से देखो, पहले तो आपको यह निकालना है कि वे तीनों घंटियां एक साथ कब बजेंगी, तो आपको 4, 8, 10, 12, 18 और 20, इनका क्या चाहिए, LCM चाहिए। इनका क्या चाहिए, LCM चाहिए। तो इनका जो LCM आएगा ना मेरे भाई, इनका जो LCM आएगा, मुझे ऐसा लगता है कि 8 और 20 है ना, 18 है, तो 9 है, 9 अठे बहत्तर है, बहत्तर गुणे पांच तीन सौ साठ आएगा। कितना आएगा, 360 आएगा इनका लसा, ठीक है ना। इनका लसा कितना आ जाएगा, 360, ठीक है भाई। अब इनका लसा जो आ गया है 360, अब समझो मेरी बात को, ये जो लसा आया ना 360, ये किसमें आया है, ये सेकंड में दिया है, तो लसा इनका किसमें आया है, सेकंड में आया है। आप इसको मिनट में बदल दो तो 360 बटे में 6, 60 कितना आ गया, 6 मिनट। ये 6 मिनट क्या है, 6 मिनट के बाद वे एक साथ बजेंगे। ये 6 मिनट के बाद एक साथ जलेंगी सभी घंटियां या बजेंगी, 6 मिनट के बाद एक साथ बजेंगी। आपसे पूछा है कि 30 मिनट में घंटियां कितनी बार एक साथ बजेंगी, आपसे ये पूछा है। देखो 6 मिनट के बाद वो एक साथ बजेंगी, 6 मिनट के बाद वे एक साथ बजेंगी, तो 30 मिनट में वो कितनी बार बजेंगी, आपसे ये पूछा है। तो आप बताओ, अगर 6 मिनट के अंतराल पर बज रही हैं, देखो 6 मिनट के अंतराल पर बज रही हैं, तो 30 मिनट में कितनी बार बजेंगी, 30 बटे 6, 5 बार बजेंगी।
क्या पांच बार इसका राइट आंसर होगा? आप बताओ, क्या पांच बार इसका राइट आंसर होगा? सुनो ध्यान से मेरी बात को देखो। पहले आपने क्या निकाला, ये जो छह घंटियां हैं इनका समयांतराल दिया है, इसका मतलब एक घंटी चार सेकंड के बाद बजती है, दूसरी घंटी आठ सेकंड के बाद, तीसरी घंटी दस सेकंड के बाद, चौथी बारह सेकंड के बाद, इस तरह से अलग-अलग समयांतराल पर ये घंटियां बज रही हैं। ठीक है भाई, तो आपने वो समय निकाला कि सभी घंटियां एक साथ फिर कब एक साथ बजेंगी। जैसे स्टार्टिंग में उन्हें एक साथ बजा के छोड़ दिया गया, तो सभी घंटियां फिर से एक साथ कब बजेंगी, आपसे ये पूछा गया है। तो देखो मेरी बात को, जैसे आप कितनी सभी घंटियां एक साथ कब बजेंगी, तो आप इनको लसा चाहिए, वो कौन सा छोटा से छोटा नंबर है जो सभी घंटियों से कट जाए, तो आपने लसा निकाला 360 सेकंड बाद। कितने सेकंड बाद? 360 सेकंड बाद, मतलब 360 सेकंड बाद सभी घंटियां एक साथ पुनः बजेंगी। 360 सेकंड को आपने मिनट में चेंज किया तो आपको पता चला ओहो हो, 6 मिनट के बाद सभी घंटियां एक साथ बजेंगी। कितना मिनट बाद? 6 मिनट के बाद सभी घंटियां एक साथ बजेंगी। तो आपसे पूछा है कि 30 मिनट में सभी घंटियां कितनी बार एक साथ बजेंगी, तो आपने कहा 30 बटे छह, गुरुजी 5 बार बजेंगी। लेकिन सुन लो, घंटियां अब जरा काउंट करना शुरू करो, 6 मिनट के बाद एक बार बजेंगी, 12 मिनट के बाद दो बार, अट्ठारह, छह के पहाड़ा में बजेंगी, 6 पे एक बार, 6 पे एक बार, 12 पे दो बार, 18 पे तीन बार, 24 पे, 24 पे 24 मिनट के बाद चार बार हो जाएंगी, 30 मिनट में 5 बार बजेंगी। लेकिन एक बार और बजी थी स्टार्टिंग में, स्टार्टिंग में जब 0 मिनट था, जैसे मान लो एक बार घंटी बजा दी गई और समय तुरंत स्टार्ट कर दिया गया, तो इसका मतलब पहली बार तो बजी थी ना एक बार और, यानी इसमें हमें एक और ऐड करना होगा, यानी टोटल कितना आएगा, 6 बार बजेंगी। 30 मिनट में घंटियां कितनी बार बजेंगी, 6 बार बजेंगी। 6 is the right answer, not 5। 6 क्या है इसका राइट आंसर है, 5 नहीं है। क्यों? क्योंकि जो पहली बार बजी थी घंटी, पहली बार जो बजी थी उसको आप भूल रहे थे, जो पहली बार घंटी बजी थी उसको आप भूल रहे थे। क्यों पहली बार को भूल रहे थे? देखो आप 6-6 मिनट के बाद तो काउंट कर रहे हो, लेकिन स्टार्टिंग में भी तो एक बार बजी रही होंगी, तो वो भी तो 30 मिनट के अंदर ही काउंट होगा ना। तो टोटल 6-6 मिनट के बाद 30 मिनट 5 बार बजेंगी, और एक बार जो पहले बजी थी, पहले मिनट में ही जो एक बार बज चुकी थी उसका लेके 6 बार हो जाएगा। तो एक हमेशा ऐड करते हैं इसमें, जानते रहिएगा इसको, ये बहुत ही अच्छा सवाल था। ठीक है भाई, अगला देखो, 5 घंटियां हैं, ये देखो यूपी पुलिस, यूपीएसआई का क्वेश्चन है, ठीक है ना, 21 दिसंबर 2017 बैच नंबर 2 का, कि 3 5 9 10 15 मिनट के अंतराल पर बजती हैं, यदि सुबह 10 बजे एक साथ बजना शुरू करती हैं तो विकल्पों में से किस समय पर वह एक साथ बजेंगी? अरे बहुत आसान है, इनका लसा ले लो बस। आ, 90 आएगा क्या? हाँ 90 आएगा, 90 यानी डेढ़ घंटा, डेढ़ घंटा माने साढ़े ग्यारह, साढ़े ग्यारह बजे बजेंगी। बहुत आसान सवाल है ये तो। देखो ये देखो, 3 5 9 10 और 15 का लस, पंद्रह पंद्रह, देखो कितना आएगा, नब्बे आएगा इनका लसा। कितना आएगा LCM? नब्बे आएगा, मतलब कि आ, हाँ नब्बे आएगा। तो नब्बे मिनट के बाद वो एक साथ बजेंगी, नब्बे मिनट के बाद। अब सुबह दस बजे बजाई गई थी तो नब्बे मिनट का मतलब होता है डेढ़ घंटा। दस बजे से डेढ़ घंटा कितना होता है? ग्यारह बज के तीस मिनट। देखो ग्यारह तीस और है, लेकिन ये पीएम दिया है इसलिए ये नहीं होगा। आसान है सिर्फ लसा निकालना और कुछ भी नहीं। अगला देखो, अब यहां से देखो सवाल बदल गया, बहुत प्यारा सा सवाल है भैया। एक दूध वाले के पास एक केन में 75 लीटर दूध है, दूसरे केन में 45 लीटर दूध है। उसके पात्र की अधिकतम क्षमता क्या होगी जो दोनों केनों के दूध को मात्रा को माप सके? बहुत अच्छा सवाल है। और मैं आपको बताऊं कि ये सवाल जब हम लोग छोटे हुआ करते थे तो बहुत पूछा जाता था हमसे कि बताओ इतना लीटर का उसके पास पैमाना है, इतने लीटर का पैमाना है, अगर उसको इतना लीटर दूध देना है तो कैसे देगा, है ना। या फिर हमसे इस तरह के सवाल अक्सर पूछ लिए जाते थे। बहुत अच्छा सवाल है ये, ठीक है ना। देखो उसके पास केन है, एक जगह 45 लीटर दूध है, दूसरी जगह एक जगह 75 लीटर है, दूसरी जगह 45 लीटर है। आपको कह रहा है कि उसके उसके पास एक ही पात्र है और एक ही पात्र से दोनों को मापना है। 75 लीटर वाले दूध को भी मापना है और 45 लीटर वाले दूध को भी मापना है, दोनों दूधों को वो मापेगा, ठीक है। लेकिन उसके पास पैमाना जो है वो एक ही है, पैमाना कितना है? एक ही है। तो बड़ा से बड़ा कौन सा पैमाना, क्या बोला है? अधिकतम क्षमता वाला बोला है ना, यानी कि अधिकतम यानी कि बड़ा से बड़ा, बड़ा से बड़ा कौन सा पैमाना यूज करेगा कि वो 75 लीटर को भी माप ले और 45 लीटर को भी माप ले। मतलब हमें वो बड़ा से बड़ा नंबर चाहिए जो 75 को भी काट दे और 45 को भी काट दे, हमें वो बड़ा से बड़ा नंबर चाहिए। समझ में आ रहा है? हमें वो बड़ा से बड़ा नंबर चाहिए जो 75 को भी काट दे और 45 को भी काट दे। यानी कि इस बार हमें क्या चाहिए? HCF चाहिए। किसका? 75 और 45 का। बताओ कितना आएगा? 15। यानी कि उसे 15 लीटर का पैमाना चाहिए। अगर 15 लीटर का पैमाना हुआ तो वो दोनों प्रकार के दूधों को आसानी से माप लेगा। बात समझ में ना? एक दूध वाले के पास एक केन में 75 लीटर दूध, दूसरे केन में 45 लीटर दूध है। क्या बोला है? 75 taken in the can near the milk man, there is a milk of 75 in second can. भाई उल्टा सीधा लिखा है अंग्रेजी, छोड़ दो, ठीक है ना। आपसे पूछा है what will be the maximum capacity of the vessel which can be measure the quality of milk both canes. मतलब कि मैक्सिमम कौन सी वो ले ले, कौन सा बड़ा से बड़ा बर्तन ले ले जिससे वो दोनों प्रकार के दूधों को बहुत आसानी से माप ले, ठीक है ना, जिसमें 75 लीटर दूध है और 45 लीटर दूध है। तो आपको क्या चाहिए? वो बड़ा से बड़ा नंबर चाहिए जो दोनों प्रकार के केनों को, मतलब जो दोनों प्रकार के बर्तन है उनको आसानी से डिविजिबल करे। इसका मतलब बड़ा से बड़ा नंबर का मतलब क्या होता है? जहां भी बड़ा से बड़ा नंबर की बात करते हैं, महत्तम समापवर्तक, याद है ना, HCF, मतलब आपको 75 और 45 का HCF चाहिए, आसानी से आप आंसर क्लिक कर दोगे। लेकिन सवाल को समझना इंपॉर्टेंट है। क्या समझना इंपॉर्टेंट है? क्या इस सवाल में कहीं पर भी लिखा है कि आप मसप ज्ञात करो?
बताइए, क्या इस सवाल में कहीं पर भी लिखा है कि आप HCF निकालो, चाहे इंग्लिश वाला पढ़ लो चाहे हिंदी वाला पढ़ लो, कहीं पर भी नहीं लिखा है। लेकिन आपको ये यहां से जो दिमाग होती है, जो तार्किक शक्ति होती है, वहां से पता चलना चाहिए कि देखो 75 लीटर का दूध है उसके पास एक पैमाने में और दूसरे में उसके पास 45 लीटर का दूध है, उसे एक ही बर्तन यूज करना है और दोनों प्रकार के दूधों को मापना है। तो वो क्या करेगा, वो बड़ा से बड़ा बर्तन, लेकिन और क्या बोला है सवाल में, बोला है कि अधिकतम क्षमता का बर्तन होना चाहिए। वैसे तो 5 लीटर वाला भी पैमाना यूज करेगा तो दोनों को माप लेगा, लेकिन आपको बड़ा से बड़ा बर्तन चाहिए, बड़ा से बड़ा पैमाना चाहिए, तो आपको वो बड़ा से बड़ा नंबर चाहिए जो 75 को भी काट दे, 45 को भी काट दे, तो इसका मतलब आपको HCF लेना है। चलो अगला देखो, छात्रों की अधिकतम संख्या ज्ञात करें जिनके बीच 1013 और 910 पेंसिलों को इस तरह बांटा जाता है कि प्रत्येक छात्र को बराबर संख्या में कलम और बराबर संख्या में पेंसिल प्राप्त हो, ऐसा आपसे बोला है। चलो देखो, यह भी एक अच्छा सवाल है, सुनो ध्यान से भाई। छात्रों की अधिकतम संख्या ज्ञात करें जिनके बीच 1001 कलम है और 910 पेंसिल है। इस प्रकार बांटा जाए कि प्रत्येक छात्र को बराबर संख्या में कलम तथा बराबर संख्या में पेंसिल प्राप्त हो, ठीक है ना। तो आपको किस प्रकार, मतलब एक, मतलब वो कितना आपको पेन रखना है, कितना कितना पेन रखना है या पेंसिल रखना है जिनकी संख्या बराबर हो, पेन या पेंसिल दोनों की संख्या क्या हो, बराबर हो। तो इसका मतलब आप, और क्या बोला है, एक और लाइन इसमें इंपॉर्टेंट है यहां पे कि आपको बोला है कि अधिकतम संख्या, क्या बोला है, अधिकतम संख्या ज्ञात करें, अधिकतम संख्या ज्ञात करें यानी कि HCF आपको ज्ञात करना है। तो आपको HCF चाहिए, किसका HCF चाहिए, 1001 और 910 का, ठीक है ना। ये कट जाएगा, देखो आप ऑप्शन देख के आप लगा सकते हो, 910 इसको नहीं काटेगा, गलत हो गया है, ये तो हो ही नहीं सकता, HCF हमेशा नंबर से छोटा होता है, ये भी नहीं हो सकता, 910 से छोटा होगा, मतलब यही वाला इसका आंसर होगा। आप डायरेक्टली लगा सकते हैं। कैसे, इक्यानवे इसको भी काट देगा और इक्यानवे इसको भी काट देगा, इन दोनों का जो मौसम आएगा वो इक्यानवे आएगा। इक्यानवे इसको कितनी बार में काटेगा, ग्यारह बार में, इक्यानवे इसको दस बार में काटेगा, ठीक है ना। तो इसका जो मौसम आएगा वो इक्यानवे आएगा, मतलब इक्यानवे, अगर इक्यानवे इक्यानवे आप बांटोगे तो आपको सही एकदम बराबर मिल जाएगा। अगला देखो, क्रिकेट की 48 गेंदें, हॉकी की 72 गेंदें, टेनिस की 84 गेंदों को कई पंक्तियों में इस प्रकार व्यवस्थित करना है कि प्रत्येक पंक्ति में एक ही प्रकार की गेंद समान संख्या में हो। इस प्रकार से गेंदों को व्यवस्थित करने के लिए आवश्यक न्यूनतम पंक्तियों की संख्या क्या होगी? बहुत प्यारा सवाल है। The 48 balls of cricket, 72 balls of hockey and 84 balls of tennis are to be arranged in several rows in such a way that each rows has equal number of balls. प्रत्येक रोज के बाद इक्वल नंबर ऑफ बॉल्स है and what is the minimum number of rows required to organise balls in this way.
बात समझ में ना, आपको वो कम से कम कितनी, आ, कितनी, आ, रोज की आवश्यकता पड़ेगी, है बोला ना what is the minimum number of rows, कितनी कम से कम रोज की आवश्यकता पड़ेगी कि आप उस बॉल को इस तरीके से असेंबल कर सकें, इस तरीके से आप ऑर्गेनाइज कर सकें या इस तरह से आप व्यवस्थित कर सकें, ठीक है। जबकि और वो तरीका कौन सा है जिस तरीके से आपको करना है, वो तरीका यहां पे लिखा हुआ है। देखिए कह रहा है कि यहां पे कह रहा है in several rows in such a way, in such a way that each row has equal number of balls of same time, है ना, मतलब सेम प्रकार की गेंद होनी चाहिए, equal number of row, same प्रकार की गेंद और सेम संख्या में होनी चाहिए। लिखा है ना यहां आप देखो कि गेंद संख्या समान हो, प्रत्येक पंक्ति में एक ही प्रकार की, यहां पे लिखा है मतलब एक ही प्रकार की गेंद भी हो और संख्या भी समान हो। चलो अब सुनो ध्यान से सवाल को, अब सवाल का लॉजिक समझो कि इस सवाल में कहां लिखा गया है कि हमें लस निकालना है या मस निकालना है, कहीं भी नहीं लिखा गया है। वो आपको अपने दिमाग से सोचना है कि हमें लस चाहिए या मस चाहिए। चलो सुनो ध्यान से, जैसे मान लो आपके पास 48 बॉल है क्रिकेट की, 72 बॉल है हॉकी की और 84 बॉल है टेनिस की। आपके पास ये तीन तरह की बॉल है, क्रिकेट, हॉकी और टेनिस, जिसमें 48, 72 और 40, आ, 84 इस तरह की गेंदें हैं आपको। आपसे कह रहा है कि उसे इस प्रकार से आप अरेंज करो, मतलब इस प्रकार से आप रखो उन गेंदों को कि एक पंक्ति में एक ही प्रकार की गेंद हो। एक ही प्रकार का गेंद का मतलब अगर क्रिकेट की गेंद हो तो उसमें सब क्रिकेट की ही गेंद हो, अगर हॉकी की गेंद हो तो उस पंक्ति में सब खाली हॉकी की गेंद हो, अगर टेनिस की गेंद हो तो उसमें सब प्रकार की खाली टेनिस की ही गेंद हो। लेकिन एक और कंडीशन है, क्या? सभी पंक्ति में गेंदों की संख्या समान होनी चाहिए, यह भी कंडीशन है। इसका मतलब, और आपसे बोला कम से कम पंक्ति चाहिए, आपसे बोला ना कि इस प्रकार से व्यवस्थित करने के लिए न्यूनतम पंक्तियों की संख्या, मतलब कम से कम पंक्ति चाहिए। अगर मेरे भाई पंक्तियों की संख्या कम चाहिए तो एक पंक्ति में गेंदों की संख्या बढ़ानी पड़ेगी, तभी तो एक पंक्ति में अगर ज्यादा से ज्यादा गेंद रखोगे तो पंक्ति ऑटोमेटिक कम हो जाएगी। बात समझ में? तो इसका मतलब आपको एक पंक्ति में ज्यादा से ज्यादा गेंदें रखनी है, यानी हमें वो बड़ा से बड़ा नंबर चाहिए जो इन सभी प्रकार के गेंदों को काट दे। क्या करे? काट दे। हमें वो बड़ा से बड़ा नंबर चाहिए, यानी कि हमें क्या चाहिए? HCF चाहिए। किसका? 48 का, 72 का और 84 का। बहुत सारे लोगों का आंसर गलत आ रहा है, ठीक है ना? <laughs> बहुत सारे लोगों का आंसर गलत आ रहा है, मुझे पता है आप गलत करोगे। चलो देखो यहां से समझो, आपको HCF चाहिए और इसका जो HCF आएगा वो कितना आएगा? 12 आएगा। बारह चौक अड़तालीस, बारह छह बहत्तर, बारह सत्ते चौरासी, 12। ये 12 क्या आया है? आपको लग रहा है 12 इज द राइट आंसर?
गलत है। अगर आप ऐसा सोच रहे हैं तो आप बिल्कुल गलत हैं। 12 is not a right answer, ध्यान दो, ठीक है ना। क्यों? क्योंकि ये 12 आया क्या है पहले ये तो पता हो। ऐसा थोड़ी कि बस मसा निकाल लिया आंसर आ गया, ऐसा थोड़ी होता है। ये आया क्या है नॉलेज पता होनी चाहिए कि ये है क्या। तो सुनो ध्यान से, आपने क्या निकाला, 48 के 72 बॉल्स और 80, 84 बॉल्स, बॉल्स को वो बड़ा से बड़ा नंबर जो काट दे, मतलब प्रत्येक पंक्ति में, प्रत्येक पंक्ति में रखे गेंदों की संख्या आई है। ये 12 क्या है, प्रत्येक पंक्ति में रखी गेंदों की संख्या है। ये क्या है, प्रत्येक पंक्ति में रखी गेंदों की संख्या निकाला है आपने। ये जो 12 आया है क्या आया है, प्रत्येक पंक्ति में 12-12 गेंदें आपको रखनी है। प्रत्येक पंक्ति में कितनी कितनी गेंदें रखनी है, 12 12 12 12 गेंदें रखनी है। बात समझ में? प्रत्येक पंक्ति में अगर आप 12 12 12 गेंदें रख देते हो तो आपका काम हो जाएगा। प्रत्येक पंक्ति में आपको 12-12 गेंदें रखनी है। लेकिन आपसे क्या पूछा है कि इस प्रकार से व्यवस्थित करने के लिए न्यूनतम पंक्तियों की संख्या, आपसे तो पंक्तियों की संख्या पूछा है और ये जो 12 आया वो एक पंक्ति में गेंदों की संख्या आया है, ठीक है ना। तो देखो आप 12-12 बॉल्स रखोगे, जैसे एक पंक्ति बनाओगे तो उसमें 12 बॉल रखोगे, दूसरी पंक्ति बनाओगे उसमें 12 बॉल रखोगे, तीसरी पंक्ति बनाओगे उसमें 12 बॉल रखोगे, हर पंक्ति में आप 12-12 गेंदें रखोगे। तो आपको कितनी पंक्तियाँ बनानी पड़ेगी? तो जैसे जब आप क्रिकेट का बनाओगे, जब आप क्रिकेट का बनाओगे, किसका बनाओगे? क्रिकेट का। तो क्रिकेट में कितनी गेंदें हैं आप बताओ? 48 गेंदें हैं। आप 12-12 की पंक्ति बनाओगे तो कितनी पंक्ति बनेगी? 12 चौक अड़तालीस, 4 पंक्ति यहाँ बन जाएँगी, ठीक है। क्रिकेट में 4 पंक्ति बनेगी। ऐसे ही जब आप हॉकी का बनाओगे, किसका? हॉकी। जब आप हॉकी का बनाओगे तो वहाँ पे 72 है और 12 के हिसाब से कितनी पंक्ति बनाओगे? 12 छक बहत्तर, 6 पंक्ति बनाओगे। और जब आप टेनिस की बनाओगे, किसकी बनाओगे? टेनिस की। जब आप टेनिस की बनाओगे तो टेनिस में कितनी पंक्तियाँ हैं आप बताओ? टेनिस में कितनी पंक्तियाँ हैं? तो टेनिस में आपको पता है कि टेनिस में 84 गेंदें हैं। कितनी हैं? 84 गेंदें हैं। और 12 के हिसाब से जब आप बनाओगे तो 12 सत्ते चौरासी, 7 पंक्ति बनाओगे। तो टोटल कितनी पंक्ति बनेगी? 6 4 10 7, 17 पंक्ति टोटल बनेगी। 17 रोज आपको टोटल बनानी पड़ेगी। तो 17 इज द राइट आंसर. बात समझ में आई? 17 इसका सही उत्तर है।
ऐसा नहीं कि बस मस निकाल दिया, बारह आ गया तो आंसर मार दिया और आगे बढ़ गया। ऐसा कर दोगे तो ये गुनाह नहीं, गुनाह है अजीम माना जाएगा। फिर से देखो बता देता हूं जिनको ना समझ में आया, सुनो ध्यान से। देखो भैया, आपके पास तीन तरह की गेंदें हैं, 48 बॉल से क्रिकेट की, 72 बॉल से हॉकी की और 84 बॉल से टेनिस की। आपको इस तरह से अरेंज करना है कि एक पंक्ति में, मतलब एक रोज में एक ही प्रकार की गेंद हो, पहली कंडीशन, और दूसरी हर रोज में नंबर ऑफ गेंदें इक्वल हो। बात समझ में आई? जो गेंदों की संख्या हो समान हो। तो सबसे पहले हमें क्या चाहिए कि वो बड़ा से बड़ा नंबर चाहिए और पंक्तियों की संख्या कम चाहिए। न्यूनतम पंक्ति बोला है ना, न्यूनतम पंक्ति, मिनिमम नंबर ऑफ रोज चाहिए आपको। अगर मिनिमम नंबर रोज चाहिए तो गेंदों की संख्या ज्यादा करनी पड़ेगी एक पंक्ति में। मतलब हमें वो बड़ा से बड़ा नंबर या बड़ा से बड़ा गेंदों की संख्या चाहिए जो इन सभी प्रकार की गेंदों को काट दे। हमें वो बड़ा से बड़ा नंबर चाहिए जो सभी प्रकार के नंबरों को काट दे, तो हमें मस चाहिए। काट दे का मतलब मस, यही सारे कॉन्सेप्ट यूज करना होता है, यही मैंने आपको बताया था। तो हमें 48, 72 और 84 का HCF चाहिए। तो HCF कितना आया? 12। ये 12 क्या आया है? प्रत्येक पंक्ति में रखी गेंदों की संख्या आई है। मतलब एक पंक्ति में आपको 12 12 12 गेंदें पुट करनी पड़ेंगी। 12 12 12 गेंदें आप पुट करोगे तो आपका काम हो जाएगा प्रत्येक पंक्ति में। ठीक है भाई, तो आपने 12 12 12 गेंदें रख दिया प्रत्येक पंक्ति में। तो आपसे तो यह पूछा था पंक्तियों की संख्या। अब जैसे मान लो क्रिकेट की आपने रोज बनाई तो आपने एक रोज में 12 गेंदें रखी, हॉकी की रोज बनाई तो एक में 12 12 बॉल्स रखी है, टेनिस की बनाई तो एक पंक्ति में 12 बॉल्स रखी है। सभी 12 12 गेंदों की पंक्ति बनाओगे आप तो कितनी पंक्ति बनाओगे? तो क्रिकेट की कितनी पंक्ति बनेगी? क्रिकेट में टोटल 48 गेंदें हैं, आप 12 के हिसाब से कितनी पंक्ति बनाओगे? तो चार रोज लगाओगे क्रिकेट के लिए, चार पंक्ति इस तरह से क्रिकेट की बनाओगे और वहां लिख दोगे भैया ये क्रिकेट की बॉल है, और सब पंक्ति में 12 12 गेंदें हैं और सब खाली क्रिकेट की ही गेंदें हैं, है ना। क्या बोला है? एक ही प्रकार की होनी चाहिए, बोला है ना, एक ही प्रकार की गेंदें समान संख्या में। तो क्रिकेट की चार पंक्तियां बनेंगी और हर पंक्ति में 12 गेंद होगी और हर पंक्ति में खाली क्रिकेट की गेंद होगी। ऐसे ही टेन हॉकी की, हॉकी की टोटल 72 गेंदें हैं, तो हर गेंद, हॉकी की जो 72 गेंदें हैं हर पंक्ति में 12-12 गेंद होगी और 6 पंक्ति बनेगी और छह पंक्तियों में खाली हॉकी होगा। ऐसे ही टेनिस वाला, तो कुल मिला के आपको 17 पंक्ति बनानी पड़ेगी। चलो अगला क्वेश्चन देखो, सेम टू सेम ऐसा ही है। क्या लिखा है? आ, यहां पे बोला है कि 24 आड़ू है, 36 खुबानी है और 60 केले हैं। ये फ्रूट हैं इस तरह के, ठीक है ना। यहां पे देखो अंग्रेजी में लिखा है, ये पीचेस हैं, ये एप्रिकॉट्स है और ये बनानाज है, ठीक है ना भाई। उन्हें कई पंक्तियों में इस प्रकार रखा जाना है कि प्रत्येक पंक्ति में समान संख्या में केवल एक ही प्रकार का फल हो। सेम टू सेम सवाल है। ऐसा करने के लिए पंक्तियों की न्यूनतम संख्या कितनी है? फिर से पंक्तियों की न्यूनतम संख्या, बस नंबर बदला है और कुछ नहीं। मतलब सबसे पहले आपको चाहिए HCF, किसका? 24, 36 और 60 का। कितना आएगा HCF इसका? 12 आएगा। तो क्या 12 हमारा आंसर हो जाएगा? <laughs> पिछले सवाल में भी तो 12 आंसर कह रहे थे, 12 नहीं बनेगा। 12 क्या है? ये जो 12 आया है मेरे भाई, ये 12 क्या है? ये प्रत्येक पंक्ति में प्रत्येक पंक्ति में रखे फलों की संख्या है, प्रत्येक पंक्ति में रखे फलों की संख्या है। प्रत्येक पंक्ति में आपको 12-12 मैक्सिमम फल रखने पड़ेंगे। ठीक है भाई, अब आपसे पूछा है नंबर ऑफ रोज कितने होंगे, नंबर ऑफ रोज। तो फिर से वही तरीका कि आड़ू के कितने रोज बनेंगे, देखो आड़ू के कितने रोज बनेंगे, आड़ू के यहां से देखो टोटल 24 हैं, तो 24 बटे बारह कितने बनेंगे, दो रोज बनेंगे। ठीक है, ऐसे ही आपके आ, जो एप्रिकॉट्स हैं उसके खुबानी के, खुबानी के कितने फ्रूट हैं, तो 36 हैं, तो 36 बटे बारह कितने हो जाएंगे, बारह दूनी के छत्तीस, बारह तीन छत्तीस है ना, तीन बार में तीन रोज बनेंगे। ऐसे ही 60 वाले कितने बनेंगे, साठ कौन है, बनानास मतलब केला, केला के साठ बटे बारह यानी कि पांच रोज इसके बनेंगे। टोटल कितने रोज हो गए, पांच, तीन दो पांच, पांच पांच दस, दस रोज टोटल बनेंगे आपके। कितने रोज बनेंगे भैया, दस रोज बनेंगे। बात समझ में आ रही है? बताओ, अब बन रहा है सवाल बहुत अच्छे से, बिल्कुल बनेगा यार सवाल, क्यों नहीं बनेगा। अगला सवाल देखो, एक किसान के पास 945 गायें हैं, ठीक है, और 2475 भेड़ें हैं, ठीक है। उन्हें झुंडों में इस प्रकार बांटना है कि प्रत्येक झुंड में बराबर पशु हों और गाय हों, और गाय और भेड़ अलग-अलग हों। यदि वे झुंड जितना बड़ा हो सकता है उतना बड़ा हो, तो झुंड में कितने पशु तथा झुंडों की संख्या। दोनों बातें इस बार पूछा है। देखो सवाल सेम टू सेम है, बस आपको थोड़ा सा समझना होगा सवाल की भाषा को, बाकी तो कुछ नहीं दे रखा है। बात समझ में, अगर सवाल की लैंग्वेज को समझ गए तो फिर तुम्हारे सवाल एकदम हलवा है। हलवा क्या है बताओ, हलवा है, कौन सा हलवा पसंद है, वही वाला हलवा है, सोच लेना तुम। देखो क्या कह रहा है, a farmer has 945 cows, कितने 945 काउज हैं, एंड 2475 शिप्स हैं, इतने भेड़े हैं, ठीक है ना। He divides them in the herds, मतलब उन्हें ग्रुप में वो डिवाइड करता है। इन सच ए वे, इस तरह के, मतलब हर्ड्स का मतलब होता है जो पशुओं का समूह होता है उसको हर्ड्स बोलते हैं, समूह, ठीक है ना। In such a way that each herd, मतलब प्रत्येक समूह में has equal number of animal, मतलब पशुओं की संख्या समान होनी चाहिए, प्रत्येक समूह में पशुओं की संख्या समान होनी चाहिए। And cows and sheeps are different, जबकि काउज और शिप जो होते हैं वो मतलब उनकी अलग-अलग होनी चाहिए। ऐसा नहीं कि एक समूह में आपने पशुओं की संख्या समान कर दिया, उसी में काउ भी डाल दिया, उसी में शिप भी डाल दिया, पता चले दोनों लड़ लड़ के अपनी सींग विंग तोड़ के वहीं, समझ रहे हो ना बात को, समझदार हो तुम, मतलब दोनों को एक जगह नहीं करोगे, दोनों को अलग-अलग। जैसे काउज के अगर समूह बनाओगे, अगर आपको काउज का ग्रुप बनाना है तो अलग ग्रुप बनाओगे, अगर शिप का ग्रुप बनाना है तो शिप का अलग ग्रुप बनाओगे। समझ में आ रहा है? और तुम्हारा काम है वीडियो को शेयर करना, तो शेयर कर दिया करो टाइम पे, वरना ऐसे काऊ और शिप की तरह तुम्हें जोड़ दूंगा उसी झुंड में, बचोगे नहीं, तुम्हारा खैर नहीं होगा, इतने सींग होते हैं उनके पास, ठीक है ना, समझ रहे हो ना तुम। बाकी If the herd is as large as is can be possible, मतलब जो समूह है आप बड़ा से बड़ा कर सकते हो, आप जितना चाहो उतना बड़ा, मतलब अधिक से बड़ा से बड़ा आपको समूह बनाना है। तो देन हाउ मेनी एनिमल्स, मतलब कि एक हर्ड में कितने एनिमल होंगे, और there are number of herds, और कितने समूह बनेंगे इस तरह के, वही आपसे पूछा है। चलो अब फिर से सवाल की भाषा देखोगे तो सेम टू सेम वही है। देखो आपको सबसे पहले क्या चाहिए कि एक समूह में ज्यादा से ज्यादा कितने, एक समूह में ज्यादा से ज्यादा कितने एनिमल होंगे, है ना। तो आपको चाहिए HCF। सबसे पहले आपको क्या चाहिए, HCF। कितना, किसका HCF चाहिए, 945 और 2475 का। ऑप्शन से क्लिक करोगे तो आसान बनेगा। देखो 45 है, 46 है, 15 है। देखो 46 तो होगा नहीं क्योंकि इसको काटेगा नहीं, ये ऑप्शन ऐसे ही गलत हो गया। 9 और 380, 9 7 5 12 और 8, ये 9 भी नहीं काटेगा क्योंकि 9 नहीं काट रहा है इसको। 4 2 6 7 13 5 18, काट तो रहा है यार, 9 भी हो सकता है, 15 भी हो सकता है, ठीक है ना। चलो ये मतलब 46 वाला गलत हो गया, बाकी तीनों हो सकते हैं। अब तीनों में देखो बड़ा से बड़ा चाहिए तो ये 9 छोटा है, 15 छोटा है, 45 बड़ा है, तो 45 वाले से चेक करते हैं। देखो 45 काट रहा है क्या 945 को, तो 45 दूनी के 90, 45 एकम 45, हाँ इसको तो काट रहा है, इसको तो काट रहा है, 45 उसको देखो काट रहा है कि नहीं, 45 पचे कितना होगा 225, है ना, 225, 22 बचा फिर से 25, हाँ ये 45 इसको भी काटते हैं, मतलब इसका जो HCF आएगा ना वो 45 आएगा। HCF कितना आ गया 45। और ये जो 45 आया ना मेरे भाई, ये क्या आया है आप बताओ, ये जो 45 आया है ये आया है प्रत्येक झुंड में, प्रत्येक झुंड में पशुओं की संख्या। क्या आया है, प्रत्येक झुंड में पशुओं की संख्या आया है ये। अच्छा सवाल है, प्रत्येक झुंड में पशुओं की संख्या 45 आ गई। आपसे यह भी तो पूछा था, क्या बोला था कि एक झुंड में कितने पशु आएंगे, तो 45 आएंगे एक झुंड में पशुओं की संख्या। ठीक है भाई, चलो आगे देखो, आपसे बोला था झुंडों की संख्या भी बतानी है, झुंडों की संख्या, झुंडों की संख्या निकालो। अब देखो काउस के कितने झुंड बनेंगे, टोटल है 945, तो 45 से भाग करो, आ, 45 से भाग करो, 45 दूनी के 90, 45 एकम 45, इसके 21 झुंड बनेंगे। और सिप्स के कितने बनेंगे, सिप जो होता है सिंगुलर प्लूरल दोनों एक ही होता है, जानते रहो, ठीक है ना। अब कितना है 21, 2475 है, तो 2475 डिवाइड बाई 45, 45 पचे 45 पचे, पांच बार है, पांच पांच, ठीक है ना, तो 55 झुंड इसके बनेंगे। मतलब टोटल कितने झुंड हो गए आप बताओ, टोटल, टोटल कितने बन गए 21 और ये मिलके टोटल कितने हुए 21 और 55 मिलके 76 होते हैं, 76 झुंड टोटल बनेंगे। 45 और 76 ये तो राइट, राइट आंसर मिल गया।
ठीक है ना। और वैसे भी जब 45 मसा निकल गया था तो इसको लगाने की जरूरत नहीं, डायरेक्ट आंसर बता देते आप 76। समझ में आ रहा है? जल्दी बताओ, समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? इसका आंसर कौन सा हो गया? 45 और 76, इन दोनों का जब योग करोगे तो 76 ही आएगा। ठीक है भाई, एकदम आसान तरीका है। सवाल में देखो कहीं नहीं लिखा है कि आप HCF निकालो या लसप निकालो। आज जितने भी सवाल हैं कहीं भी आपको नहीं दिखेगा कि आप लस निकालो या मस निकालो। ये कुछ एप्लीकेशन होते हैं जहां पे आपको समझना पड़ता है कि आपको लस निकालना है या आपको मस निकालना है, या आपको खुद से समझना पड़ता है और वो खुद आपके तार्किक विचार से आएगा। ठीक है ना। और जब प्रैक्टिस करोगे इस तरह के सवालों को तो आएगा। खाली इस तरह के सवालों के लगाने का मेथड मत सीखो कि लगाने का लगाने का मेथड तो कुछ नहीं है। 945, नौ चौबीस सौ पचहत्तर का मसा निकालो और मसा से भाग करो, झुंडों की संख्या आ जाएगी, वहां से प्रत्येक झुंड में एनिमल लगाने में तो कुछ नहीं है। मेरी बातों को सीखो जो मैं सिखा रहा हूं आपको, कि मैं जो बोल रहा हूं उस पर थोड़ा सा गहन अध्ययन करो कि वो दिमाग आपका भी चल रहा है उस लेवल का कि नहीं चल रहा है, तभी आएगा इसका आंसर। बात समझ में आ रही ना? और इस तरह के सवाल बनते हैं एग्जाम में, तो रेडी रहना है ऐसे सवालों के लिए। ठीक है भाई, चलो आगे बढ़े, चलो नेक्स्ट देखते हैं। देखो ये यूपीएसआई का क्वेश्चन है, यूपी उत्तर प्रदेश उप निरीक्षक 12 दिसंबर का क्वेश्चन है। बहुत ही प्यारा सा और बहुत ही आसान सा सवाल है। क्या बोला है? The number of student in A1, A2 and B1 section of mechanical department in school are 72, 96 and 144 respectively. तीन डिपार्टमेंट हैं, A1, A1, A2 और B1, ठीक है ना, A1, A2 और B1। इसमें 72 स्टूडेंट हैं, इसमें 96 स्टूडेंट हैं और इसमें जो है 144 स्टूडेंट हैं। ऐसा लिखा है ना, A1, A2, B1 में 72, 96 and 144। Due to the large number of student in each class, due to the large number of student in this class, the principal want to increase the number of rooms. जो प्रिंसिपल है, चूंकि इन क्लास में बहुत ज्यादा ज्यादा बच्चे हैं, 72, 96, 144 हैं, इस तरह के बच्चे हैं, तो जो, आ, वहां का प्रिंसिपल है वो सोच रहा है कि मैं रूम्स की संख्या को बढ़ा दूं, ठीक है ना। Uh, the principal wants to increase the number of rooms. What is the minimum number of rooms required if the number of students sitting in each room is the same and each room should have the is, uh, should have a student from the only one section? Same सवाल का सेम लैंग्वेज है, सिर्फ सवाल को बड़ा करके आपको दिखाया गया कंफ्यूज करने के लिए, आपको सिर्फ कंफ्यूजन क्रिएट करने के लिए ऐसा किया गया है, वरना सवाल को पढ़ोगे तो फिर आपको लगेगा हलवा है हलवा। ये बात समझ में कैसे देखो, कह रहा है कि तीन सेक्शन है, A1, A2 और A1। A1 में 72 है, A2 में, आ, 96 है और B1 में जो है 144 स्टूडेंट है। चूंकि बहुत ज्यादा स्टूडेंट है तो जो, आ, उनके प्रिंसिपल है उनके स्कूल के, वो चाहते हैं कि रूम की संख्या को बढ़ा दिया जाए। वो क्या चाहते हैं कि रूम की संख्या को बढ़ा दिया जाए। अब रूम की संख्या को अगर वो बढ़ाना चाहेंगे तो चलो वो भी तो बढ़ाना चाहेंगे, वो उनकी बात है, लेकिन अभी फिलहाल के लिए आपसे पूछ रहा है फिलहाल के लिए आपसे पूछा है कि what is the minimum number of rooms. अभी फिलहाल के लिए कम से कम कितने रूम्स की आवश्यकता बनेगी, कम से कम कितने रूम्स की आवश्यकता बनेगी जिससे नंबर ऑफ स्टूडेंट, जबकि प्रत्येक रूम में समान संख्या में स्टूडेंट बैठे और एक ही सेक्शन के स्टूडेंट बैठे, यह भी आपसे पूछा है। तो चलो देखते हैं। तो सबसे पहले आपको चाहिए इनका HCF. क्या चाहिए? HCF, जो कि आएगा 12। कितना आएगा भैया? 12 आएगा। 12 आ गया HCF, ठीक है। अब समझो 12 क्या है, ये क्या आया है जो आया है, ये आया है प्रत्येक रूम में 12 आएगा क्या? नहीं 12 नहीं आएगा, 24 आएगा यार, 24 आएगा, 24, 24 दूनी चौबीस तिहाई बहत्तर, चौबीस चौको छियानवे, चौबीस छक्का चौबीस आएगा। तो प्रत्येक रूम में, प्रत्येक रूम में समान छात्रों की संख्या, मतलब प्रत्येक रूम में आपको 24-24 स्टूडेंट बनाने होंगे, ठीक है भैया। प्रत्येक रूम में आपको 24-24 स्टूडेंट बैठाने होंगे। अगर आप प्रत्येक रूम में 24-24 स्टूडेंट बनाओगे तो बताओ कितने रूम की आवश्यकता बढ़ेगी? नंबर ऑफ रूम्स बताओ, है ना, नंबर ऑफ रूम्स कितने बनेंगे आप बताओ। देखो यहां से आप बताओ A1 के लिए कितने रूम चाहिए? A1 में कुल मिलाकर 72 स्टूडेंट है, 24 के हिसाब से बैठ रहे हैं, तो टोटल कितने रूम चाहिए? 24 तिहाई बहत्तर, 3 रूम इनको चाहिए, ठीक है। और A2 में, A2 में टोटल मिलाकर 96 बच्चे हैं, 24 के हिसाब से बैठ रहे हैं, तो 24 चौको छियानवे, 4 रूम्स इनको चाहिए, ठीक है भैया। और A3 में कितने हैं? A3 नहीं B1 है, B1 में टोटल 144 बच्चे हैं, 24 के हिसाब से बैठेंगे तो 24, 24 छक्का 6 रूम इनको चाहिए। तो टोटल कितने रूम प्रिंसिपल को बनवाने पड़ेंगे आप बताओ? टोटल कितने रूम प्रिंसिपल को बनवाने? 3 4 7 6 13 रूम्स। कितने रूम? 13 रूम प्रिंसिपल को बनवाने पड़ेंगे, 13 रूम्स की आवश्यकता पड़ेगी। 13 इज द राइट आंसर। बहुत ही प्यारा सवाल है, बहुत ही प्यारा और बहुत ही अच्छा सा सवाल है। लसा मसा का शानदार एप्लीकेशन का सवाल है जहां से यूपीएसआई के क्वेश्चन में पूछा गया था। तो मैं आपको, बहुत सारे बच्चे ऐसा बोलते हैं सर यूपीएसआई का एग्जाम 2017 में बहुत डिफिकल्ट हो गया। मैं आप देखो, मैं जो भी चैप्टर पढ़ाता हूं मैं उसमें यूपीएसआई क्वेश्चन कराता ही कराता हूं। उस पैटर्न के जितने भी सवाल यूपीएसआई के रहते हैं मैं लगभग सारे सवाल आपको यूपीएसआई वाले जो भी बच्चे हैं उनके लगभग सभी सवाल जो प्रीवियस ईयर में आया वो सब मैं आपको करा चुका हूं। और मैं ऐसा लेवल करा के चलता हूं कि आपको यूपीएसआई के एग्जाम में कोई समस्या नहीं होगी कि आप यूपीएसआई के लिए कुछ अलग से ये करो वो करो, ऐसा कुछ भी नहीं है। सिर्फ आप प्रैक्टिस करो, ज्यादा से ज्यादा सवाल लगाओ, वैरायटी ऑफ हर तरह के क्वेश्चन से आप अच्छे से रहो। देखो सवाल में कुछ, अब बताओ ये सवाल सिर्फ आपको कंफ्यूज करने के लिए देता है, क्योंकि जब एग्जाम में सवाल आता है ना तो ये अभी तो चलो मान लो ये व्हाइट बोर्ड है तो इसको मैंने छोटा छोटा में करके लिख दिया है। जब भी पेपर में आएगा तो एक तरफ इंग्लिश होती है, एक तरफ हिंदी होती है, तो पेपर में एक तरफ इंग्लिश एक तरफ हिंदी। तो ये सवाल आपको 1 2 3 4 5 6 7 8, 8 लाइन यहां है ना, तो वहां आपको ये सवाल कम से कम कितने लाइन में दिखेगा पता है? 8 लाइन यहां है, वहां सवाल आपको कम से कम 12-13 लाइन में दिखेगा।
बारह तेरह लाइन में जैसे ही सवाल तुम पढ़े वहीं तुम नेगेटिव हो गए, मतलब तुमने अपने दिल में मान लिया कि नहीं आएगा, <laughs> है ना, आपने मान लिया। जबकि सवाल को जब पढ़ोगे ना, अंदर से जब समझने की कोशिश करोगे, मैं हमेशा यही देखता हूं यूपीएसआई के, देखो सब सवाल ऐसे नहीं आते हैं। जैसे आप देखोगे तो 40 सवाल जो है उसमें से 35 सवाल तो एकदम हलवा आते हैं। हलवा का मतलब एकदम हलवा, चाहे जिस भी चैप्टर के उठा लो, चाहे जो भी पेपर आप उठा लो, मैं पेपर देखता रहता हूं, देखा हूं 2017 वाले भी पेपर देखा हूं, और हर सवाल 35 सवाल एकदम हलवा आते हैं। जो पांच, चार पांच सवाल जो आते हैं वो इसी तरह के आते हैं, ऐसे बड़ा बड़ा लैंग्वेज यूज करता है, और सवाल वो भी होते हैं एकदम हलवा। बात समझ, कुछ सवाल होते हैं जो अच्छे लेवल के होते हैं, एक आध दो सवाल रहते हैं पूरे 40 में से, आप देखोगे पूरे सेट में देखोगे तो एक आध दो सवाल होते हैं जो हाँ थोड़ा एक्स्ट्रा एफर्ट करना पड़ता है बच्चे को। तो अगर एक आध सवाल ना भी लगाओ तो तुम्हारा सिलेक्शन थोड़ी रुक जाएगा। बताओ 40 सवाल में से अगर तुम 35 भी कर लोगे तो काफी अच्छा स्कोर किए हो, जबकि आपको पता है सेक्शनल कट ऑफ ही होती है, है ना। 18 सवाल करके भी तुम्हारा काम हो जाता है, 19 सवाल करके, ठीक है। तो यहां पे अगर आप 40 सवाल कर लेते हो, 40 में से 30-35 सवाल कर लेते हो तो आप मैथ में बहुत अच्छा स्कोर कर रहे हो, ठीक है ना। तो घबराओ मत मैथ को लेके, बाकी तो सब्जेक्ट हैं आपके पास, ठीक है ना, बाकी सब्जेक्ट में अच्छा करो स्कोर। और ये सवालों से डरना नहीं चाहिए कभी भी, कभी भी आप डरो मत कि आपका एग्जाम इतना टफ है हम क्या करें, ऐसा कुछ नहीं, डरने की जरूरत नहीं, प्यार से पढ़ो। और वैकेंसी आने वाली यूपीएसआई की बहुत ही शानदार सी वैकेंसी है भैया, इसको मत छोड़ना इस बार, दिल जान सब, दिल मोहब्बत सब लगा लो उसके पीछे। सवालों को डरो मत, लगाओ, सब सवाल टफ नहीं आते, इक्का दुक्का सवाल कभी कभी आ जाते हैं, उनको छोड़ दो, करने की जरूरत नहीं है, सब सवाल नहीं करने के लिए होते हैं एग्जाम में, ठीक है। जो रियलिटी फैक्ट है उसको मानो, ठीक है ना। बाकी जब यूपीएसआई का बैच आएगा तो उसके अंदर आपको डिटेल में बताया जाएगा सारी कहानियां और सभी तरह के सवाल आपको कराए भी जाएंगे, ठीक है। समझ में आ रही बातें? चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। ये देखो, ये एक बहुत अच्छा सवाल है और ये सवाल मैंने देखा था, जैसे कि आ, ये सवाल मैंने देखा था अभी रिसेंटली किसी एग्जाम में आया था, मैं आपको बताऊं आ, 2020 के जनवरी में आया था, यूपी टेट, यूपी टेट के एग्जाम में ये सवाल आया था। मुझे बहुत प्यारा सवाल लगा ये, मतलब ये नंबर, नंबर अलग था, सवाल यही था। एक तो यूपी टेट में आ चुका है, इससे पहले ये सवाल एसएससी में भी आ चुका है, ठीक है ना, ये सवाल एसएससी में भी आ चुका है। तो चलो देखते हैं क्या लिखा है सवाल में। 68 meter length and 51 meter breadth, what is the minimum number of square tiles required to cover the floor of a hall with width? ठीक है, नहीं समझ में आया तो यहां पढ़ लो, कोई दिक्कत नहीं है। क्या बोला है कि 68 मीटर लेंथ है और 51 मीटर ब्रेड्थ है, एक आयताकार, एक रेक्टेंगुलर शेप में कोई फेस है, ये 68 मीटर है और ये जो है 51 मीटर है।
ठीक है ना, 61 है, 68 है और 51 मीटर इसकी लेंथ और ब्रेड्थ दिया है। इसमें आपसे बोला है कि what is the minimum number of, minimum number of squirrel tiles. आपको इसमें टाइल्स लगानी है। टाइल्स मतलब संगमरमर, जो घर में लगता है ना टाइल्स, देखो शीशे का खूब चमकता हुआ शानदार टाइल्स दिखता है। तो मान लो तुम्हारा ये घर है, तुम्हारा ये कमरे का हॉल है एक, मान लो जहां पे गेस्ट आके बैठते हैं, सब कुछ ये हॉल है, बहुत ही शानदार सा हॉल दिख रहा है। आप चाह रहे हो कि इसको और शानदार बना दूं, और शानदार बनाने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, इसमें इस तरह से छोटे-छोटे टाइल्स लगाने पड़ेंगे। खूब चमकता हुआ टाइल्स लगा दोगे तो और भी प्यारा दिखेगा, ठीक है ना भैया। इस तरह से आपको टाइल्स लगाने हैं। तो आपसे यही पूछा है कि इसमें कितने टाइल्स लगाने पड़ेंगे, आपसे यही पूछा है। क्या पूछा है कि what is the minimum number of square tiles are required to cover the floor. पूरा फ्लोर को कवर करने के लिए कम से कम कितनी टाइल्स की आवश्यकता पड़ेगी, और जबकि टाइल्स कैसा है, स्क्वायर के शेप में है, ऐसा दिया हुआ है। टाइल्स कैसा है, स्क्वायर के शेप में है, तो कम से कम कितने टाइल्स की आवश्यकता पड़ेगी, यही आपसे पूछा है। चलो देखो मैं बता रहा हूं, बहुत अच्छा सवाल है, सुनो ध्यान से सुनो, कैसे लगाएंगे पहले तो ये समझो। पहले तो आप बताओ कि इस फ्लोर का एरिया कितना आएगा, area of floor, area of floor जब आप निकालोगे, मतलब पूरा जो फ्लोर है उसकी एरिया कितनी आ जाएगी, आयताकार है तो लेंथ गुणे ब्रेड्थ आएगा, यानी 68 इंटू में 51 आएगा। ये क्या है, इसका एरिया आ गया। अब पूरा आपको पता चल चुका है, पूरा जो है फिफ्टी, सिक्सटी एट इंटू में, आ, 51 का एरिया है, आ, फिफ्टी, सिक्सटी एट इंटू में 51 का। अगर आपको यह पता चल जाए कि एक टाइल्स ने कितनी जगह घेरी है, देखो पूरा जो ये एरिया कवर करना है तो इतना है आपके पास, कितना है 68 इंटू में 51, इतना है आपके पास। अगर आपको यह पता चल जाए कि ये जो एक है इसने कितना कवर, कवर किया है, तो आप आसानी से पूरे में एक से भाग कर दो तो नंबर पता चल जाएगा। हमें एक टाइल्स का एरिया चाहिए, एक टाइल्स का क्या चाहिए, एरिया चाहिए। एक और कंडीशन है इसमें जो छुपा है, आपको दिख नहीं रहा है। क्या है कंडीशन? आपको पहले तो टाइल्स कैसे लगाने हैं, स्क्वायर के शेप में लगाने हैं। कैसे लगाने हैं? स्क्वायर के शेप में आपको टाइल्स लगाने हैं। अगर स्क्वायर के शेप में अगर आपको टाइल्स लगाने हैं तो ऐसा नहीं है कि आप स्क्वायर के शेप में टाइल्स लगाओ और यहां से आधा तोड़ दो, इस कोने में आधा तोड़ दो, इस कोने में ऐसा कर दो, ऐसा वैसा कुछ नहीं है। आपको कहीं तोड़ना मरोड़ना कुछ नहीं है। Numbers, minimum numbers of tiles use करना है। मतलब अगर कम से कम टाइल्स यूज करना है तो इसका मतलब एक टाइल्स की लंबाई ज्यादा से ज्यादा रखनी है। बताओ, अगर आप चाहते हो कि आपका खर्चा कम बैठे, कम से कम टाइल्स यूज करो आप, आप अगर ऐसा चाहते हो, अगर कम से कम टाइल्स यूज करना चाहते हो तो आपको ज्यादा से ज्यादा बड़ी से बड़ी टाइल्स यूज करनी पड़ेगी, तभी तो कम टाइल्स लगेंगी।
तो बड़ी से बड़ी टाइल्स चाहिए, मतलब अगर आप टाइल्स की लंबाई चाहते हो तो आपको क्या चाहिए, HCF चाहिए। किसका? ऐसा नंबर चाहिए जो इसके लेंथ को भी काट दे और इसके ब्रेड्थ को भी काट दे। ऐसे बड़ा से बड़ा नंबर चाहिए जो टाइल्स का लंबाई होगा, जो इसके लेंथ को भी काट दे और ब्रेड्थ को भी काट दे। मतलब यहां से देखो, यहां से पहले हम लेंथ ऑफ मतलब साइड ऑफ टाइल्स निकाल रहे हैं, है ना, हम साइड ऑफ टाइल्स निकाल रहे हैं। कैसे आएगा? HCF of 68 एंड 51, हमें इसका HCF चाहिए। कितना आएगा साइड ऑफ टाइल्स? आप बताओ साइड ऑफ टाइल्स कितना आएगा? इन दोनों का HCF बताओ, 68 और 51 का HCF कितना आएगा मेरे भाई? तो इसका HCF आ जाएगा 17। 17 मीटर है तो मीटर में, मतलब एक साइड जो है उसकी जो टाइल्स है वो 70 मीटर की होगी। अगर 17 मीटर की रहेगी तो इसके लंबाई को भी काट देगी और इसके चौड़ाई को भी काट देगी। बात समझ में? अगर 17 मीटर की टाइल रहेगी तब। ये तो 17 मीटर के टाइल की एक साइड आई है सिर्फ। आप पूरे फ्लोर में नंबर ऑफ साइड चाहते हो तो पहले टाइल्स की एरिया आपको पता होनी चाहिए। तो हमें अब क्या चाहिए? एरिया ऑफ टाइल्स चाहिए। एरिया ऑफ टाइल्स बताओ, एरिया ऑफ टाइल्स कितना होगा? चूंकि टाइल्स कैसा है, स्क्वायरिकल के शेप में, यहां लिखा हुआ है टाइल्स कैसा है, स्क्वायर के शेप में है। अगर टाइल्स स्क्वायर के शेप में है तो आपको इसका वर्ग है, कैसा है, वर्ग है। स्क्वायर मतलब स्क्वायर है, स्क्वायर का एरिया क्या होता है, साइड का स्क्वायर, भुजा का स्क्वायर। तो साइड का स्क्वायर यानी 17 का स्क्वायर, यानी कि 17 गुणे 17, 17 गुणे 17, ये टाइल्स का एरिया आ गया। ठीक है ना भैया। अब, अब आपको क्या चाहिए पहले ये बताओ। अब आपको चाहिए नंबर ऑफ टाइल्स। क्या चाहिए? यहां से देखो, आपको चाहिए नंबर ऑफ टाइल्स। अगर नंबर ऑफ टाइल्स चाहिए तो आपको क्या करना पड़ेगा, मैं बता रहा हूं आपको क्या करना पड़ेगा। <coughs> Area of floor divide by area of tiles, one tile. ठीक है ना भैया। अगर आपको नंबर ऑफ टाइल्स चाहिए, अगर टाइल्स की संख्या चाहिए तो आपको क्या करना पड़ेगा, पूरे फ्लोर के एरिया में एक टाइल्स के एरिया से भाग करना पड़ेगा। अब पूरे फ्लोर की एरिया कितनी है, 68 इंटू में 51, तो 68 इंटू में 51 ये पूरे फ्लोर की एरिया है। और एक टाइल्स की एरिया कितनी है, 17 इंटू में 17, ये एक टाइल्स की एरिया है। इसको काट दो, आंसर बन जाएगा। यहां से देखो 17 ने काट दिया इसको 4 बार में, 17 ने काट दिया इसको 3 बार में, 4 3 12, टोटल 12 टाइल्स चाहिए आपको। कितने टाइल्स चाहिए, 12 tiles is the right answer. बहुत अच्छा सवाल है, बहुत अच्छा और बहुत प्यारा सा क्वेश्चन है ये। समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? पहले देखो फिर से ध्यान से समझो। ऐसा सवाल हमेशा बन जाता है और बहुत प्यारा सवाल है। ऐसा नहीं कि ये सवाल सर मेंसुरेशन 2D का है, मेंसुरेशन 3D का है, ऐसा कुछ नहीं है, सवाल लस मस का है, है ना। सुनो ध्यान से, 68 मीटर लंबाई और 51 मीटर चौड़ाई वाले एक हॉल के फर्श को आच्छादित करने के लिए कम से कम कितनी वर्गाकार टाइलों की आवश्यकता होगी? आपसे यही बोला है। मतलब पहले तो 68 मीटर इसकी लेंथ दिया है, 51 मीटर इसकी ब्रेड्थ दिया है। आपको इसमें फिट करने हैं टाइल्स। क्या फिट करने हैं? टाइल्स फिट करने हैं। आपको कम से कम टाइल्स यूज करना है। अगर टाइल्स की संख्या कम करनी है तो टाइल्स की जो लंबाई होगी वो ज्यादा करनी पड़ेगी। तो टाइल्स की लंबाई को आप ज्यादा करोगे। इसका मतलब पहले तो आप ये बताओ कि पूरा फ्लोर कितना है, पूरा फ्लोर कितना है। तो जैसे इस फ्लोर में आपको लगाना है तो पहले आपको इसका एरिया पता होना चाहिए। तो आपने इसका एरिया निकाला, लेंथ इंटू में ब्रेड्थ होता है, तो 60, 68 इंटू 51, ये पूरा फ्लोर जो है 61, 68 इंटू 51 का एरिया कवर कर रहा है। अब इसमें टाइल्स लगाने हैं। अब हमें टाइल्स का अगर, टाइल्स का अगर मेजरमेंट दिया होता तब तो सवाल बहुत आसान हो जाता है ना। पूरे फ्लोर का एरिया डिवाइड बाई वन टाइल्स का एरिया आसानी से लगा लेते। इसमें बस एक ही लाइन की कमी है। क्या एक ही लाइन इसमें जो आपको सोचने के लिए मजबूर करेगी, क्या हमें टाइल्स की एरिया चाहिए लेकिन टाइल्स का मेजरमेंट नहीं दिया है। तो बहुत सारे लोगों को ऐसा लगेगा कि सवाल गलत है, क्यों? टाइल्स का मेजरमेंट ही नहीं दिया है, टाइल्स की साइड ही नहीं दिया है, फिर कैसे लगाएँ? बताओ, टाइल्स का जब मेजरमेंट दिया ही नहीं है तो कैसे लगाएँ फिर? देखो, अगर टाइल्स का मेजरमेंट नहीं दिया तो आप टाइल्स का मेजरमेंट निकाल सकते हो। कैसे? क्योंकि टाइल्स दिया है स्क्वायरिकल के शेप में। कैसा? वर्ग के फॉर्म में दिया है। वर्ग होनी चाहिए, स्क्वायर एक स्क्वायर के रूप में होनी चाहिए टाइल्स। स्क्वायर मतलब जिसकी लंबाई चौड़ाई सब बराबर हो, एक वर्ग के रूप में होनी चाहिए टाइल्स। इसका मतलब अगर वर्ग के रूप में टाइल्स होनी चाहिए तो हमें एक ऐसी लेंथ चाहिए टाइल्स की, हमें एक ऐसी लंबाई चाहिए जो इसकी लंबाई को भी काट दे, इसकी चौड़ाई को भी काट दे, जिससे टाइल्स फिट हो जाए, कहीं भी टाइल्स कोई काटना पाटना ना पड़े, ठीक है ना। तो हमें क्या चाहिए, इसके लेंथ को भी काट दे, इसके ब्रेड्थ को भी काट दे, मतलब कि हमें मसा चाहिए। जब आप मसा निकालोगे इसके लेंथ और ब्रेड्थ का जो फ्लोर दिया हुआ है, तो वो जो मसा आएगा वो साइड ऑफ टाइल्स आएगी, मतलब टाइल्स की भुजा आएगी। ये जो टाइल्स आप बीच में लगा रहे हो ना छोटी छोटी, उस टाइल्स की कितनी लंबाई रहेगी वो निकल के आ जाएगा। तो 17 मीटर की टाइल्स आएगी। कितने मीटर की? 17 मीटर की टाइल्स आएगी। 17-17 मीटर की टाइल्स आपको यूज करना पड़ेगा। 17 मीटर जो है उसकी एक लेंथ है, और अगर आपको नंबर ऑफ टाइल्स चाहिए तो आपको पूरे एरिया में से एक टाइल्स के एरिया में भाग करना पड़ेगा। तो पूरा एरिया 68 इंटू में 51 का है, एक टाइल्स का एरिया आपको निकालना पड़ेगा। उसकी साइड आ चुकी है 17, तो एरिया आ जाएगा 17 का स्क्वायर, है ना, क्योंकि वर्ग का क्षेत्रफल क्या होता है, भुजा का स्क्वायर। तो 17 गुणे 17 ये इसका एरिया आ गया। अब यहां से एरिया जब आपको फ्लोर का चाहिए तो फ्लोर का area divide by area of one tile आसानी से लगा दोगे तो 12 टाइल्स इसका नंबर आ जाएगा। बताओ आप समझ में आया कि नहीं आया? समझ में आ गया? ऐसा ही सवाल है नेक्स्ट देखो, सेम टू सेम ऐसा ही है। क्या दिया है? 15। ये सवाल यूपी टेट का है, मैं आपको बताऊं ये सवाल कब आया था। यूपी टेट 8 जनवरी 2020, यूपी टेट 8 जनवरी 2020, और एसएससी में भी ये सवाल आ चुका है एक बार, ठीक है। चलो देखो क्या लिखा हुआ है। 15 metre and 17 centimetre long ये एम नहीं रहेगा। 15 metre 17 centimetre long and 2 metre nine metre 2 centimetre चौड़ा, ऐसा है ना। How many square tiles will be required to lay on the wide floor, ऐसा बोला है। देखो फिर से वही फ्लोर है इस बार, लेकिन इस अच्छा सबको सेंटीमीटर बदल देते हैं तो 15 मीटर का मतलब 1500 और 17 मतलब 1517 ये आ जाएगा, 1517 सेंटीमीटर ये है और 902 सेंटीमीटर ये है। ठीक है भैया, 1500 ये है और 902 ये है। आपने निकाल लिया सेंटीमीटर में। अब यहां से देखो, अब यहां समझो, आ, आपको इसमें ऐसे छोटे छोटे टाइल्स फिट करने हैं, सेम टू सेम सवाल है। तो पहले आप तो एरिया ऑफ फ्लोर बताओ, एरिया ऑफ फ्लोर कितना आएगा आप बताओ। एरिया फ्लोर आएगा 1517 गुणे में 902, ये एरिया फ्लोर आ गया। अब बताओ कि साइड ऑफ टाइल्स कितना आएगी, साइड ऑफ टाइल्स बताओ, साइड ऑफ वन टाइल कैसे आएगा? तो आपने कहा सर HCF निकालना पड़ेगा, किसका, 1517 एंड 902 का, इसका आपको HCF निकालना पड़ेगा। अब इसका HCF कितना आएगा, साइड ऑफ टाइल्स आप निकालोगे तो इसका HCF निकालो 1517 और 902 का, ठीक है ना, आ, 1517 902, आ, दो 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 दो, अच्छा बाईस चौको बाईस एकम बाईस, ये 41 से जा रहा है, ये देख लो 41 से जा रहा है कि नहीं, 41 से ये भी चला जा रहा है, ठीक है ना। तो इसका जो एरिया ये आएगा ये 41 मीटर आएगा, 41 centimetre, side of each tiles 41 centimetre आ गया। तो जरा बता दो यहां से मुझे कि एरिया ऑफ साइड क्या आएगा, एरिया ऑफ वन टाइल कितना आ जाएगा आप बताओ, 41 गुणे 41, क्योंकि वर्ग का स्क्वायर होता है और साइड कैसी है, स्क्वायरिकल के शेप में है, ठीक है ना भैया। तो ये आ गया 41 इंटू में 41, ये क्या आ गया है, ये एक टाइल्स का एरिया आ गया है। अब फिर से वही कहानी, वही बात, वही सवाल कि अगर आपको नंबर ऑफ टाइल्स चाहिए तो क्या करना पड़ेगा आपको, एरिया ऑफ फ्लोर, सेम सवाल है सिर्फ डिजिट चेंज हुआ है, area of floor divide by area of each, each tiles, है ना, आपको ये लॉजिक लगाना है। चलो देखो यहां से बताओ एरिया फ्लोर कितना है, 1517 गुणे में 902, और एक टाइल्स का एरिया कितना आया, 41 इंटू में 41। देखो यहां से इसको काटना है, काटो, 41 ने इसको काट दिया कितनी बार में, 41 दूनी के बयासी, 41 दूनी के बयासी, 22 बार में। और ये 41 इसको कितनी बार में काटेगा, 41 तिरिका 123, कितना बचा 27, 23 मतलब 27 नहीं 28, दो सौ सत्तासी, तो 7 बार में, हाँ दो सत्तासी सात बार में, हाँ सात बार में, तो कितना आया 37 गुणे में 2, सैंतीस गुणे में बाईस, सैंतीस दूनी चौहत्तर को चार, सैंतीस दूनी चौहत्तर, चौहत्तर और सात मिलके इक्यासी, आठ सौ चौदह टाइल्स लगेंगी। कितनी टाइल्स लगेंगी? 814 टाइल्स लगेंगी। 814 इज द राइट आंसर। बात समझ में आई भैया? 814 टाइल्स इसका करेक्ट आंसर होगा। बहुत अच्छा सवाल और सेम टू सेम वैसा सवाल, और बहुत सारे बच्चे जब यूपीटेट में आया था ये पिछले साल, तो बहुत सारे लोग इस सवाल को नहीं लगा पाए थे, ठीक है ना। तो मुझे लगता है कि अब इस तरह का सवाल आएगा तो आप आसानी से लगा लोगे, इसका यही मेथड होता है, ठीक है ना। सिर्फ इसमें इंपॉर्टेंट लाइन यहां पे लिखी हुई है जो ये है, देखो क्या है, अगर आपको नंबर ऑफ टाइल्स चाहिए तो area of floor divide by area of each tile चाहिए, तो आपका आसानी से काम बन जाएगा। अगला सवाल देखो, the smallest square number divisible by 10, 16 and 24। देखो आपसे क्या बोला है कि एक नंबर चाहिए जो इससे डिविजिबल हो। <laughs> इससे डिविजिबल हो मतलब क्या चाहिए बताओ, इससे डिविजिबल हो मतलब क्या चाहिए? LCM चाहिए आपको, किसका? 10 का, 16 का एंड 24 का। इसका जो LCM आएगा वो कितना आएगा आप बताओ। हम्म, देखो इसका जो LCM आएगा तो 4 है इसमें, इसमें 3 है, तो सोलह तिया अड़तालीस, अड़तालीस पच्चे दो सौ चालीस, कितना आएगा? 240। LCM कितना आ गया? 240। 240 ही वो नंबर है जो इनसे डिविजिबल है। आपसे बोला है ना कि एक ऐसा नंबर चाहिए जो इससे डिविजिबल, लेकिन 240 ऑप्शन में नहीं मिल रहा है। क्यों नहीं मिल रहा है? क्योंकि यहां पे बोला है कि स्मॉलेस्ट स्क्वायर नंबर चाहिए। कौन सा नंबर चाहिए? स्क्वायर नंबर चाहिए। 240 is not a square. Then what should we do? Let's do. मैं बताता हूं कैसे करना है। सुनो सुनो क्या करना है, मेरी बात को सुनो ध्यान से। देखो आपको क्या करना है, इनका स्क्वायर तो निकालो लेकिन ऐसे निकालो, 10 16 24 का LCM तो निकालो लेकिन इस तरह से निकालो। 2 से काट दो, 5 बार में, ये 8 बार में और ये 12 बार में। फिर 2 से काटो, ये 5 बार में, ये 4 बार में, ये 6 बार में। फिर 2 से काटो, ये 5 बार में, ये 2 बार में, ये 3 बार में। फिर 2 से काटो, ये एक, आ, 5 बार में, ये 1 बार में और ये 3 बार में। फिर 3 से काटो, ये 5 बार में, ये 1 बार में और ये 1 बार में। फिर 5 से काट दो तो ये 1 बार में, 1 बार में, 1 बार में, ठीक है ना। LCM कैसे लिखते हो आप बताओ, LCM आप कैसे लिखते हो? आपको तो पता है ना आप LCM कैसे लिखते हो। सभी का गुणा कर देते हो, 2 गुणे 2 गुणे 2 गुणे 2 गुणे, ठीक है ना, 1 2 3 4 गुणे में 3 गुणे में 5। आपको क्या बताना है, आपको चाहिए कि स्मॉलेस्ट स्क्वायर नंबर चाहिए जो डिविजिबल हो। ये नंबर है जो इनसे डिविजिबल है लेकिन ये स्क्वायर नहीं है, हमें स्क्वायर चाहिए। तो मैंने आपको कहा था कि जैसे 240 आया था ना लस, इसका जब गुणा करोगे तो 240 आएगा, है ना? जब इनका गुणा करोगे बराबर में ये 240 आएगा। तो अब जो भी नंबर होगा वो 240 के ही गुना में होगा, ठीक है? तो हमें इसको स्क्वायर बनाना है, तो चलो स्क्वायर बनाते हैं। देखो ये तो हमारा स्क्वायर है दो का स्क्वायर, ये भी हमारा स्क्वायर है दो का स्क्वायर, लेकिन ये हमारा स्क्वायर नहीं है, ये केवल तीन है। इसको स्क्वायर करना है तो एक तीन का और गुणा करना पड़ेगा, तब जाके तीन का स्क्वायर बनेगा, है ना? ये भी हमारा स्क्वायर नहीं है, खाली पांच है। अगर इसको स्क्वायर करना है तो एक और पांच का गुणा करना पड़ेगा, तब जाके पांच का स्क्वायर बनेगा, तब सारे के सारे स्क्वायर हो जाएंगे, तब सारे के सारे क्या हो जाएंगे, स्क्वायर हो जाएंगे। तो दो तो स्क्वायर हैं, उनको तो कुछ करना नहीं, लेकिन अगर बाकी दो को स्क्वायर करना है तो आपको क्या क्या चाहिए, एक एक्स्ट्रा तीन चाहिए और एक एक्स्ट्रा पांच चाहिए। तो इसका मतलब तीन पचे पंद्रह, आपको इसमें पंद्रह का गुणा करना पड़ेगा। पंद्रह गुणा अगर इस साइड कर रहे हो तो पंद्रह गुणा उस साइड भी करो। पंद्रह जीरो, पंद्रह चौको साठ, पंद्रह तीन पंद्रह तीन तीस, छह छत्तीस, तो छत्तीस सौ वो नंबर है जो परफेक्ट स्क्वायर है और इन सबसे कट जाएगा। छत्तीस सौ वो नंबर है जो परफेक्ट स्क्वायर भी है और इन सबसे कट भी जाएगा। कौन सा वो नंबर है? छत्तीस सौ। बात समझ में आ रही है? जल्दी बताओ, फिर से देख लो। आपने पहले ये निकाला, ठीक है ना, तो आपका आंसर कितना आया? 240। 240 आपका उत्तर होता कब? जब यहां पे स्क्वायर नंबर नहीं कहा होता तब। अगर आपसे स्क्वायर नंबर कहा है, स्मॉलेस्ट स्क्वायर नंबर आपसे कहा है, तो आपको इसको बनाना पड़ेगा स्क्वायर। इसमें किसका गुणा करें कि स्क्वायर हो जाए, तो यहां से नहीं जान पाओगे किसका गुणा करें कि स्क्वायर हो जाए, आपको फिर ये वाला तरीका लगाना पड़ेगा। ये देखो, ये स्क्वायर है, ये स्क्वायर है, लेकिन ये और ये स्क्वायर नहीं है, तो इन दोनों को भी स्क्वायर करने के लिए एक तीन का गुणा करना पड़ रहा है और एक पांच का गुणा करना पड़ रहा है, तो तीन पचे पंद्रह का गुणा करना पड़ेगा तब जाके स्क्वायर होगा। तो हमें पंद्रह का गुणा इसके लसा में कर देना होगा, तब जाके वो हमारा परफेक्ट स्क्वायर नंबर बन जाएगा, ठीक है ना। तो हमें इसका गुणा करना पड़ेगा तब छब्बीस छत्तीस सौ आ जाएगा। बात समझ में आई? चलो ऐसा ही सवाल अगला भी है कि smallest perfect square number divisible by six, twelve and eighteen. तो फिर से आपको क्या चाहिए? लसा चाहिए सिक्स, बारह और अट्ठारह का। दो से काट देंगे तीन, दो से काट देंगे छह, दो से काट देंगे नौ, फिर आ, दो से काट देंगे तीन, दो से काट देंगे तीन, दो से काट देंगे तीन, आ नौ, फिर तीन से काट देंगे, तीन से काट देंगे एक, एक और ये तीन, फिर तीन से काट देंगे एक, एक और ये एक। मतलब हमारा LCM कितना आया आप बताओ? दो गुणे दो गुणे में तीन गुणे तीन, LCM कितना आया बताओ? दो दूनी चार, नौ छत्तीस, छत्तीस आया है। आपसे क्या बोला था? देखो आपसे क्या बोला था, आपसे बोला था वह न्यूनतम पूर्णवर्ग संख्या क्या है जो 6, 12 या 18 प्रत्येक से विभाजित हो। तो पहले तो हमारी वो संख्या 36 है जो इन सबसे विभाजित है। अब क्या वो संख्या पूर्णवर्ग है कि नहीं ये हमें बताना है। अगर पूर्णवर्ग नहीं होता तो पूर्णवर्ग बनाते, लेकिन संजोग की बात यह है कि पूर्णवर्ग है, तो अगर पूर्णवर्ग है तो हमें कुछ करना ही नहीं, यही हमारा आंसर हो जाएगा 36। अब देखो यहां से ये दो का स्क्वायर ये भी है, तीन का स्क्वायर ये भी है, दोनों पूर्णवर्ग है। पूर्णवर्ग है तो कुछ करना ही नहीं, अगर परफेक्ट स्क्वायर है तो फिर कुछ करना ही नहीं है।
बात समझ में आ रही है कि नहीं? अगर ये परफेक्ट स्क्वायर है तो फिर कुछ भी करने की जरूरत नहीं है। वो तो जब पिछले सवाल में आपने क्यों किया था, क्योंकि 240 परफेक्ट स्क्वायर नहीं था, उसको परफेक्ट स्क्वायर बनाना था, इसीलिए हमने 15 का गुणा किया। जबकि यहां पे जो नंबर आया है वो ऑटोमेटिक परफेक्ट स्क्वायर है, तो हमें कुछ भी करने की जरूरत नहीं है। ठीक है भैया, तो इसी तरह के सवाल लसम असम में बनते हैं। ये आज लसम असम की चौथी क्लास थी, आपने देखा कि बहुत अच्छे अच्छे सवाल और एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से कितना इंपॉर्टेंट है LCM HCF और कितने अच्छे लेवल के सवाल बनते हैं इसमें, ये तरीका आपको समझ में आया है। अगर आपको कोई भी समस्या है तो आप टेलीग्राम पे हमारे साथ जुड़िए, ठीक है ना। मैथ से रिलेटेड आपकी कोई भी समस्या का समाधान हमारे टेलीग्राम चैनल पर होता है, जिसका नाम है शुभम सिंह मैथ्स। ठीक है भैया, शुभम सिंह मैथ्स से टेलीग्राम पे आप जुड़िए और अपनी समस्या बताइए, या मैथ्स की क्लास कब चलती है, कब नहीं चलती है, कितने टाइम चलती है, कब कहां कैसे चलेगी, सब आपको इस चैनल पे बताया जाता है। शुभम सिंह मैथ्स टेलीग्राम पे सर्च कर लीजिए, ठीक है ना। और प्लीज वीडियो को आप लोग लाइक और शेयर करते रहा करो, ठीक है भाई। तो ये आज आपका आखिरी सवाल था। अभी लसमसा की और भी क्लासेस आएंगी जहां से आपको पता चलेगा कि किस लेवल और किस हद तक लसमसा के सवाल बनते हैं, ठीक है भाई। तो लसमसा की अगली सीरीज के साथ मिलेंगे कल। आज के लिए इतना बहुत है, मिलते हैं अपनी अगली क्लास में। तब तक हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, और हाँ, अगर वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करिएगा, ठीक है ना। होप करता हूं कि आप करेंगे, ठीक है। Thank you, enjoy, love you all, जय हिंद, जय भारत।